खम्बा घनी Mharo Rajasthan पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे M R P Ns? I hope आप सब बहुत अच्छे हो। और आज हम करने वाले हैं हमारे टॉप 125 MCQs का ये फोर्थ पार्ट है। अगर हम क्रैश कोर्स की बात करें तो क्रैश कोर्स का ये हमारे फिफ्टींथ पार्ट है, ठीक है। मुझसे किसी लर्नर ने पूछा था, कमेंट किया था कि हम इस क्रैश कोर्स में क्या क्या कवर करेंगे। देखिए अभी हम इस क्रैश कोर्स में Current Affairs कवर कर रहे हैं, टॉप 125 क्वेश्चंस। ये 125 क्वेश्चंस हो जाएंगे आपके। उसके बाद जो है सब्जेक्ट वाइज जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उनको हम कवर करने की कोशिश करेंगे। जैसे राजस्थान आर्ट एंड कल्चर हो गया, राजस्थान पॉलिटी हुआ, इकोनॉमिक सर्वे, बजट हुआ हमारा, या फिर ज्योग्राफी हुआ, ठीक है। उन सभी के ऊपर मेरी कोशिश रहेगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आऊँ। और Current Affairs के रिवीजन वीडियोस अलग से आ रहे हैं, वो भी आप देख सकते हैं सारे के सारे, ठीक है। और जो मेंबर्स जो मेंबर्स Mharo Rajasthan पे पहली बार पधारे हैं, सबका घणो घणो अभिनंदन। मेरा नाम Dr Taruna Sharma है, अनअकैडमी प्लस पे मैं एजुकेटर इन चीफ हूँ, लेकिन आप सबके लिए सिर्फ और सिर्फ स्टडी सिंप्लीफायर फॉर सक्सेस, ठीक है। अभी दो दिन से वीडियोज़ नहीं आए, मुझे पता है, अब मैं क्या रोज़ रोज़ मैं आपसे क्या बोलूँ बस, ठीक है। तो बस मैं वीडियोस नहीं ला पाई क्योंकि मैं थोड़ा सा बीमार थी, ठीक है। फीवर शीवर हो गया था मुझे, मैं टैबलेट ले रही हूँ, सब ध्यान भी रख रही हूँ अपना, ठीक है। तो ऐसा कुछ कुछ हो गया था। इसके अलावा आप मेरी और सारी क्लासेस कहाँ पे देख सकते हो, अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे आपको मेरी क्लासेस देखने को मिलेंगी। फ्री कोर्सेज जो है, ठीक है। सुबह आठ बजे दर्पण टेस्ट सीरीज होती है कॉलेज लेक्चरर RAS exam के लिए, ठीक है। इसमें अभी Rajasthan history art and culture की टेस्ट सीरीज चल रही है। रात को नौ बजे मैं ऐप पे साइंस पढ़ाती हूँ, फ्री कोर्स चल रहा है, स्पेशली किसके लिए, जो English MEDIUM वाले बच्चे हैं उनके लिए। उनको इसमें फ्री नोट्स भी मिलेंगे, आपको पीडीएफ भी मिलती है, टेस्ट सीरीज की भी पीडीएफ मिलती है, आपको साइंस के क्रैश कोर्स की भी पीडीएफ मिलती है। तो क्या सोच रहे हो, सारे एमआरपीएस जो है Mharo Rajasthan से सीधा कहाँ, अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे। अभी तक डाउनलोड नहीं किया, डाउनलोड कर लो, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। इन क्लासेस के, इन टेस्ट को ज्वाइन करने के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। आपसे बस वहाँ पे एक अनलॉक कोड नामक एक चीज़ होती है जो आपसे मांग सकते हैं। तो अनलॉक कोड क्या लगाओगे आप लोग, MRP10, ठीक है। हमारा कोड क्या है, कहाँ गया, रेड गया होगा ना, अब तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, फिर भी जो नए मेंबर्स आए उनको बता रही हूँ, MRP10, ठीक है। जल्दी ही हम थर्टीन थाउजेंड मेंबर्स हो जाएंगे और मेरा बस बहुत बड़े वाला ड्रीम प्रोजेक्ट है ट्वेंटी फाइव के हो जाए, वो आगे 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 तो हम लोगों को जाना है। लेकिन आप लोग अपने अपने लेवल पे Mharo Rajasthan को शेयर ज़रूर किया करें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा आप लोग शेयर करोगे, क्योंकि बहुत स्ट्रांगली कमिटेड है हम लोग Mharo Rajasthan को ग्राम पंचायत तक लेकर के जाएंगे, ठीक है। तभी Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी, बढ़ेगा भी, जो है उस ड्रीम को हम पूरा करने में अपना एक परसेंट छुटकू सा कंट्रीब्यूशन तो कर ही सकते हैं, चिन्नुक सा कंट्रीब्यूशन तो हमारा बनता है भाई, ठीक है। तो इसके साथ साथ अगर आप पेड क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, जिसको हम प्लस कोर्स बोलते हैं, वो भी ज्वाइन कर लीजिए। RAS PRLEIMS के लिए नया बैच आया, एक्सपीडिशन बैच। मेरा रोल बच्चों उस प्लस कोर्स के अंदर क्या है, राजस्थान इकोनॉमी अभी चल रहा है चार से साढ़े पाँच बजे तक, ट्वेंटी सेकेंड सितंबर से राजस्थान आर्ट एंड कल्चर पढ़ाऊंगी। उसके बाद नाइन्थ अक्टूबर से Current Affairs. अभी हम Current Affairs कर रहे हैं राजस्थान के, लेकिन RAS PRLEIMS में इंडिया एंड वर्ल्ड के भी आते हैं, तो वहां पे इंडिया एंड वर्ल्ड के भी करेंगे, पर्सन प्लेसेस इन न्यूज भी करेंगे, स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज भी करेंगे। तो सारे के सारे टोटली Current Affairs करने वाले हैं। और English MEDIUM वाले बच्चे तो ज्यादा खुश हो जाएं क्योंकि उनके लिए स्पेशली बैच निकाला गया है। और इसमें ये ना सोचे Hindi medium वाले बच्चों को नोट्स नहीं मिलेंगे, Hindi medium वाले बच्चों को भी नोट्स मिलेंगे। जैसे अभी पढ़ा रही हूँ वैसे ही आपको वहां पे पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। एक्सपीडिशन बैच है, बाकी सारे एजुकेटर्स आपको दूसरे सब्जेक्ट्स पढ़ा देंगे, ठीक है। और इसमें अभी एक जो एक मेगा ऑफर चल रहा है, जो बच्चे अभी फटाफट फटाफट ज्वाइन कर रहे हैं हमारे प्लस को, आप भी ज्वाइन करो। दो साल के सब्सक्रिप्शन से तीन महीने का फ्री है। अब कोई बच्चा बीए फर्स्ट ईयर में है, सेकंड ईयर में है, फाइनल ईयर में है, जिनको RAS ये वाला तो ऐसे ही देखने देखने के लिए देना है कि पेपर कैसा आता है, लेकिन ट्वेंटी टू को टारगेट कर रहे हैं, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर को, तो आपको तो सोचना ही नहीं है। दो साल का सब्सक्रिप्शन लो ताकि प्री मेन्स इंटरव्यू तक की तैयारी हो आपकी, English MEDIUM के भी कोर्सेज मिलेंगे। तीन महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल गया आपको, सत्ताईस महीने हो गए। उसके साथ साथ अपना कोड लगाओ, Mharo Rajasthan का कोड प्राउडली लगाओ, टेन परसेंट एक्स्ट्रा discount मिलेगा। कोड लगाने के लिए क्या करना है, कुछ नहीं करना, मैं कमेंट में पिन करके आपको लिंक देती हूँ, वहां से क्लिक करो, उसमें कोड लगा लगाया, वो जहमत भी करने की जरूरत नहीं, कोड लगा हुआ है क्योंकि कई बार बच्चे भूल जाते हैं कहाँ पे रेफरल कोड एंटर करना था, जो गांव के बच्चे होते हैं उनको नहीं पता होता इतना। तो अब मैं आपको कस्टमाइज्ड लिंक देती हूँ जो चैट में भी पिन होता है, कॉमेंट में भी पिन होता है, उस पर क्लिक करो, अपना प्लान चूज करो, एक साल का लेना है, दो साल का लेना है, कितना। जो बच्चे सिर्फ इस साल का इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, या तो एक साल का या तो दो साल का लो, क्योंकि प्री देके मेंस की भी तैयारी करोगे, इंटरव्यू की भी करोगे। और जो ट्रायल लेना चाहते हैं कि अनअकैडमी प्लस पे अच्छा क्लासेस होती कैसी है, देख तो ले जरा, नजर तो डाल ले, तो तीन महीने का सब्सक्रिप्शन ले लो, ठीक है। मैंने आपको सारे प्लान बता दिए कौन सा कौन सा सब्सक्रिप्शन आप लोगों को लेना है। Current Affairs की वहां पे ना जो इवन डेज होते हैं, मतलब जो सोम, बुध और शुक्रवार, मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को फ्री Current Affairs की क्लास होती है, यहाँ पे पढ़ो, वहां पे जाके Current Affairs का टेस्ट दे लो, पता चल जाएगा तैयारी कैसी हो रही है, ठीक है। इसके साथ साथ RAS की प्लस पे टेस्ट सीरीज अलग से चल रही है, सक्षम टेस्ट सीरीज सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे टेस्ट हो रहे हैं, तो वो टेस्ट सीरीज के लिए कोई अलग से पैसे नहीं भरने, एक ही प्लस सब्सक्रिप्शन में फ्री है, ठीक है। इसके साथ साथ आरपीएससी में हमारे कैटेगरी में मान लो हर महीने पचास कोर्स लॉन्च हो रहे हैं, तो आप सारे के सारे कोर्स देख पाओगे, ठीक है। RAS की तैयारी भी हो जाएगी, एसआई की भी हो जाए, एसआई का तो चलो पेपर ही आ गया, जो विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर आ रहा है उसका भी कोर्स आएगा आगे, तो उसकी भी तैयारी हो जाएगी। बार बार अलग अलग एग्जाम की तैयारी के लिए आरपीएससी कैटेगरी में आपको अलग अलग पैसे नहीं भरने। तो ये एक और मल्टी बेनिफिट है इसमें आपका। चलो अब हम अपने Current Affairs की बात करते हैं जहां से हमें शुरू करना था, ठीक है। चलिए आज बच्चों जो पिछले डाउट्स थे मैं आपके नेक्स्ट क्लास में ठीक करूंगी। मैंने बताया ना मेरे को फीवर है और सब कुछ चल रहा है, तो मैं अभी नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन आने वाले वीडियो में ज़रूर आप लोगों के डाउट्स क्लियर कर दूंगी, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या है अपना, देख रहे हो ज़रा, देखो पढ़ो इसको और इसका आंसर दो। क्या क्वेश्चन है आज का, शाबाश पढ़ो। देखो ये क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं कौन सी कंपनी है जिसको life time achievement export Ratan award मिला है 12 अप्रैल 2021 को, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा है लाइफ टाइम अचीवमेंट एक्सपोर्ट निर्यात रतन अवार्ड किसको मिला है। अच्छा मुझे पेन यूज करना है, आप लोगों ने बताया था हाईलाइटर ना यूज करूं मैं। देखो श्री जम्बेश झामेश्वर फीड लिमिटेड जयपुर को मिला है, राजस्थान टेक्सटाइल मिल्स भवानी मंडी को मिला है, ठीक है, Shri Chaturbhuj Kisan agro producer limited Ajmer को मिला है, Poddar spinning mills private limited Jaipur को मिला है। किसको मिला है बताओ जरा। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू है। कुछ नहीं याद करना, राजस्थान लगी मेरे पैर पे, आजकल झंडू बाम बहुत हो रहा है मेरे साथ। राजस्थान टेक्सटाइल मिल्स भवानी मंडी, ठीक है, याद रखोगे। और पैर पे क्या लगा है दिखाऊंगी, दूसरी एक और वीडियो बनाऊंगी मैं तब दिखाऊंगी। राजस्थान टेक्सटाइल मिल्स भवानी मंडी याद कर लोगे। कुछ नहीं याद करना। एक्सपोर्ट में हम कहाँ पे, टेक्सटाइल्स में बहुत अच्छे हैं हम, भीलवाड़ा में बड़ा अच्छा सा टेक्सटाइल का काम चलता है, पता है आप लोगों को। बस आपको राजस्थान ही याद करना है, आपको याद हो जाएगा। राजस्थान टेक्सटाइल मिल्स भवानी मंडी, ठीक है। तो इसको जो है एक्सपोर्ट अचीवमेंट अवार्ड मिला है, ठीक है। अब अपने स्टेट में हम चाहते हैं राजस्थान से एक्सपोर्ट बढ़े, निर्यात बढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा निर्यात हो, तो इस पर्पस के लिए ये अवार्ड जो है अनाउंस किए गए 12 अप्रैल 2021 को, ठीक है। इतना याद कर लोगे। स्टेट लेवल एक्सपोर्ट अवार्ड जो है अनाउंस किए गए। इस साल 28 जो बेस्ट परफॉर्मिंग यूनिट्स है ना एक्सपोर्ट में, निर्यात करने में जिन्होंने टॉप किया है, उनको जो है ये अवार्ड दिए गए, उनको जो है ये अवार्ड्स दिए गए। अब मैंने आपको top five export items of Rajasthan भी करवाया हुआ है, अगर याद हो तो इकोनॉमिक सर्वे में भी कराया, प्लस में भी करवाया इकोनॉमिक सर्वे में, तो वो लोग आप लोग बता सकते हो वो आइटम कौन कौन सी है, ठीक है। चलो अब मुझे लग रहा है आता होगा काफी बच्चों को, जिनको नहीं आता चलो बता देते हैं। इंजीनियरिंग गुड्स में हम पहले नंबर पे हैं एक्सपोर्ट में, ठीक है, इंजीनियरिंग गुड्स में पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे जहां तक मुझे याद आता है टेक्सटाइल में हम पहले नंबर पे हैं, ठीक है। और तीसरे नंबर पे बच्चों हैंडीक्राफ्ट्स में, ठीक है। और चौथे नंबर पे आएगा जेम्स एंड ज्वेलरी, ठीक है, जेम्स एंड ज्वेलरी। और पांचवें नंबर पे आएगा अपना ये क्या बोलते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं हम लोग मेटल। जेम्स एंड ज्वेलरी किस में गड़वाओगे, रतन जो होते हैं अंगूठी में, मेटल में, तो पांचवें नंबर पे आएगा मेटल, ठीक है। अब कुछ बच्चे भूल गए होंगे निमोनिक, मैं याद कराती हूँ, इसकी एक स्टोरी है बड़ी अच्छी सी, हैरी की स्टोरी है, ठीक है, हैरी की स्टोरी है। हैरी गया लंदन, ठीक है, जॉब वॉब लग गई, अच्छा पैकेज मिल गया भाई उसके, तो ऐश हो गई एकदम। राजस्थान से गया है, अपने राजस्थान से गया है, ठीक है। तो वो क्या था, इंजीनियर था। इंजीनियर से याद कर लो, इंजीनियरिंग गुड्स का एक्सपोर्ट हमारा राजस्थान से पहले नंबर पे जा रहा है, फर्स्ट नंबर पे जा रहा है, ठीक है। उसके बाद जब आपके पास ना अच्छी चीजें आती है, पैसे आ रहे हैं भाई आजकल बहुत सारे, तो आदमी सबसे पहले पैसे किस चीज पे खर्च करेगा, वो कहेगा अच्छे खासे कपड़े खरीद लेता हूँ। सबसे पहले उसका दिमाग कहाँ पे जाएगा, दिखना अच्छा दिखना चाहिए, है ना। तो दूसरे नंबर पे आ जाएगा टेक्सटाइल, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट अच्छा हो गया। फिर उसको कर रहे हैं चलो कपड़े वपड़े मैंने खरीद लिए और पैसे आए जा रहे हैं क्योंकि वो काम बहुत अच्छा कर रहा है, दिमाग है, इंटेलिजेंट है, सारी चीज़ें उसके अंदर। फिर वो अपने घर की सजावट पे हैंडीक्राफ्ट आइटम्स, ठीक है, अब उसको लंदन के हैंडीक्राफ्ट आइटम भी अच्छी लगने लगी, वो खरीद ली उसने, ठीक है। वो कह रहा है थोड़ा और अमीर बनना है, और अमीर कैसे बनेगा, उसको लंदन गया है, वहाँ की जो महारानी है उनकी याद आ गई, वो आपने देखा होगा नीलम पहन के रखते हैं हमेशा। तो तीसरे नंबर पर उसने कहा मैं भी जेमस्टोन्स खरीदूंगा, महंगे महंगे आते हैं हीरे मोती जवाहरात। तो चौथे नंबर पे जेम्स एंड ज्वेलरी का एक्सपोर्ट सबसे ज्यादा होगा। जेम्स एंड ज्वेलरीज अगर उसने खरीद ही लिए हैं तो ये रतन वगैरह स्टोन्स जितने भी आते हैं हीरे मोती जड़वाएगा तो मेटल में ही ना, अब वो वहां का है तो सोच लो वो गोल्ड में प्लेटिनम में ही जड़वा रहा है, भाई इंटरनेशनल बंदा बन गया है। हमें ये नहीं याद करना, आपको सिर्फ मेटल याद करना है, ठीक है। तो टॉप फाइव आइटम्स ऑफ एक्सपोर्ट पता चल गया, ठीक है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया एक्सपोर्ट में, life time achievement export award किसको मिला है, राजस्थान टेक्सटाइल मिल्स को मिला है। कहाँ पे लोकेटेड है, भवानी मंडी के अंदर लोकेटेड है। अब ये भवानी मंडी कौन से जिले में है, आप बताओगे मुझे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। और कितनी यूनिट्स को दिया गया है, 28 यूनिट को, आठ जमा दो दस, इनका सम एक आएगा, ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक है। एक्सपोर्ट सेक्टर में कितनी अच्छी परफॉर्म करने वाली इकाइयों को जो अवार्ड मिला है, क्या आंसर आएगा, 28 आंसर आएगा, 28। याद रख लोगे, भूलोगे तो नहीं, ठीक है। ये अवार्ड सारे एक ही कैटेगरी में तो नहीं दिए होंगे, 15 अलग अलग कैटेगरीज के अंदर दिए गए हैं, 15 अलग अलग श्रेणियों के अंदर दिए गए हैं बहुत अच्छी ग्रोथ के लिए। और कंपनीज में क्या देखते हैं, कंपनीज में हमेशा टर्नओवर देखा जाता है, तो अच्छे टर्नओवर इन एक्सपोर्ट्स के लिए, ठीक है, इतना क्लियर है। अब ये क्वेश्चन क्यों आ सकता है, क्योंकि एक्सपोर्ट सेक्टर में अवार्ड्स तो पहले से दिए जा रहे हैं पंद्रह कैटेगरीज के अंदर, लेकिन इसमें specifically life time achievement export Ratan award पहली दफा दिया गया, ये पहली बार अनाउंसमेंट ही अभी हुई है, ठीक है। तो ये पहली बार अवार्ड जो है अनाउंस किए गए हैं, ये आपको याद रखना है। किसको मिला है, राजस्थान टेक्सटाइल मिल्स लिमिटेड। हो गया सबका बहुत अच्छे से, ठीक है।
ठीक है, ये अवार्ड जो है उस यूनिट को, अब जो एक्सपोर्ट वाले अवार्ड दिए जा रहे हैं वो किसको दिए जाएंगे? क्या जिसने कल से एक्सपोर्ट करना शुरू किया उसको दे दोगे? कुछ तो एक्सपीरियंस होना चाहिए ना। तो 12 साल का जिसको एक्सपीरियंस है ना उसको मिलेंगे। देखो 15 कैटेगरी में दिए, 3 पंजे 15, ठीक है। कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए? 3 चौके 12, 12 साल का उसको एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब वो एक्सपोर्ट कर रहा है लेकिन लोगों को रोजगार नहीं दे रहा तो कैसे चलेगा? तो उसने पिछले 5 सालों में, 5 सालों के अंदर अंदर 500 पीपल, 500 लोगों को कोई ना कोई एम्प्लॉयमेंट दिया होगा उसने, ठीक है, तभी एक्सपोर्ट करेगा इतना सारा। और पिछले 3 सालों में कितने रुपए का एक्सपोर्ट कर दिया, कितना निर्यात, कितना सामान बेच दिया उसने, 100 करोड़ का, ठीक है, 100 करोड़ का कम से कम पिछले 3 सालों में, पिछले 3 सालों में 100 करोड़ का उसने सामान बेचा हो, ठीक है, ये चीज हो गई। और कम से CSR, अब इतना उसने सामान बेचा है, लॉस में तो बेचा नहीं होगा, प्रॉफिट भी कमाया होगा। अब जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती है, सरकार ने इनके पीछे जिम्मेवारी लगा रखी है, सरकार को पैसा तो चाहिए। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, ये जो कॉर्पोरेट सेक्टर है इनकी भी समाज के प्रति कोई जिम्मेवारी है, उसके तहत पैसा लगाओ। तो उस CSR के तहत इनको इनको देखो 100 करोड़ का सामान बेचा है, वापस कितना ले रही है सरकार, ऐसे याद कर लो, चलो इसमें प्रॉफिट कम हुआ होगा, जितना भी हुआ होगा, 10 करोड़ वापस ले रही है, मतलब हम 10 के मल्टीपल हमें याद करने हैं। 100 करोड़ का निर्यात दिया है, 10 करोड़, 10 करोड़ जो है CSR corporate social responsibility के तहत उसने खर्च किया हो। याद रख लोगे, भूलोगे तो नहीं, I think नहीं भूलेंगे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान जो है, ये क्वेश्चन कई दफा करा दिया मैंने, इकोनॉमिक सर्वे में दिया हुआ है। राजस्थान जो है domestic production of crude oil यानी कच्चा तेल जो होता है उसके घरेलू उत्पादन में, ठीक है, बॉम्बे हाई के बाद हमारे देश के अंदर, इंडिया के अंदर दूसरे रैंक पे आता है। कौन से रैंक पे आता है? दूसरे रैंक पे आता है। देखो राजस्थान कच्चे खनिज तेल के घरेलू उत्पादन में बॉम्बे हाई के बाद देश के में दूसरे स्थान पर है। दूसरा जो है इसका कारण दिया हुआ है, दूसरे नंबर पे कुछ आया है कोई बंदा, पहले दूसरे तीसरे नंबर पे रैंकिंग कब लगाते हो आप लोग? नंबर देख के ही लगाते हो ना, मार्क्स देख के। ये रैंकिंग वाला है, अगर आपको टेस्ट सीरीज देनी है तो लर्निंग ऐप पे आना मत भूलना। अब ये कहना मैडम प्रमोशन कर रही है, अब आ रही है बात तो मैं क्या करूं, मैं जानबूझ के तो नहीं कर रही। रैंकिंग हम कैसे देखते हैं? मार्क्स से। आप लोगों को भी अगर अपनी रैंकिंग करनी हो सिर्फ एक पता लगाने के लिए कि आपको कितनी इंप्रूवमेंट करनी है, दूसरों से कंपैरिजन करने के लिए नहीं बोल रही। सुबह 8 बजे टेस्ट होता है दर्पण टेस्ट सीरीज में, सबको आना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लिंक टेलीग्राम पे भी शेयर करती हूँ, यहाँ से ज्वाइन ना हो डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम पे चले जाना, MRP10 code लगाना भूलना नहीं है, ठीक है। तो वो रीजन क्या दे रहा है कि राजस्थान जो है हमारे देश के क्रूड ऑयल का हम कितना प्रोड्यूस करते हैं, 22%, यानी कि 22% प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो एक उसने असर्शन दे दिया मतलब कथन, एक उसने रीजन दे दिया मतलब कारण। अब वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, ऑप्शन देगा कि दोनों स्टेटमेंट सही है और जो कारण दिया गया है वो बिल्कुल सही तरीके से कथन को एक्सप्लेन कर रहा है। Reason is the, R is the correct reason for explanation. दूसरा ऑप्शन क्या होता है, दोनों सही है लेकिन आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, वो उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा स्टेटमेंट को, ऐसे बोल रहा है। ये क्वेश्चन आपने ध्यान से पढ़ना होता है पेपर में, कई बार वो पहले ऑप्शन में नोट वाला दे देते हैं, दूसरे में करेक्ट वाला दे देते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान से पढ़ के आना है स्टेटमेंट। तीसरे में कह रहा है A is correct R is false, चौथे में कह रहा है ए गलत है और आर सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो गया, आपको मेरी बातों से भी आइडिया लग गया होगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। राजस्थान जो है कच्चे तेल के उत्पादन में भारत में दूसरे नंबर पे है, और दूसरे नंबर पे क्यों है, दो और डबल टू याद कर लो, 22% क्रूड ऑयल जो है हम इंडिया का प्रोड्यूस करते हैं। याद रख लोगे, भूलोगे तो नहीं, बताओ। अच्छा, अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब, ताकि आपका एक भी वीडियो मिस ना हो। कई दफ़ा मैं लेट हो जाती हूँ वीडियो लाने में, ठीक है। और जो है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब, शेयर जरूर करना, शेयर करना बहुत जरूरी है, ठीक है। बॉम्बे हाई कितने परसेंट प्रोड्यूस करते हैं, 40%। राजस्थान 22% प्रोड्यूस करता है, ठीक है। हमारे राजस्थान में कच्चा तेल क्रूड ऑयल कहाँ प्रोड्यूस हो रहा है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। बाड़मेर जैसलमेर के अंदर कहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है, बाड़मेर और जैसलमेर के अंदर प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। अभी जो है 14 पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लीजेस जो है इश्यू किए हैं सरकार ने, कितने इश्यू किए हैं, 14 पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन लीजेस, मतलब काम दे दिए कंपनीज को कि आप जो है एक्सप्लोर कर सकते हैं पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को और क्रूड ऑयल को, ठीक है। याद रखोगे, भूलना नहीं है भाई, जल्दी से। अच्छा, एक एक बच्चा आज मुझे बताओ कितने कितने शेयर करने वाले हो आज तो, ठीक है, ठीक है, याद करोगे। अब ये काम कौन कौन सी कंपनियां करती है अपने राजस्थान में, ओएनजीसी करती है, oil and natural gas corporation, Vedanta करती है और ऑयल इंडिया कर रही है, ठीक है। 2021 में ये काम कौन कर रही है, ऑयल है ना, ओ से शुरू हो रहे हैं दो कंपनी, तो ऑयल इंडिया लिमिटेड हो गई, OIL, ONGC हो गई, ठीक है। और एक बस आपको याद करना है वेदांता, कौन कर रहा है, वेदांता जो है वो कर रही है, ठीक है। भूलोगे तो नहीं, भूलना, आज तो मैं गिरूंगी, देखना आप लोग जरा, कुछ कुछ मेरे पैरों में अड़े जा रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है, झंडू बाम हो रहा है। चलो अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस इंस्टीट्यूट को, किस इंस्टीट्यूट को राजस्थान के AICTE लीलावती अवार्ड 2020 का दिया गया 11 अप्रैल 2021 को, ठीक है। कौन से इंस्टीट्यूट को AICTE लीलावती अवार्ड दिया गया? Biyani institute of science and management Jaipur में, Birla institute of technology Jaipur में, मणिपाल यूनिवर्सिटी जयपुर के अंदर, या फिर वनस्थली विद्यापीठ टोंक के अंदर दिया गया? बताइएगा, शाबाश, बताइए।
तो इसका सही आंसर है, देखिए इसका सही आंसर है option number A, Biyani institute of science and management Jaipur. ठीक है, बियानी को अवार्ड दिया गया लीलावती अवार्ड। ठीक है, लीलावती अवार्ड। ठीक है, तो लीला का ब्याह हो रहा है, ऐसे याद कर लो। आपने पढ़ा है नेहू कक्कड़ वाली सॉन्ग देखा है, नेहू दा ब्याह, हम याद करेंगे लीला दा ब्याह क्योंकि हमें ये काम आएगा याद करने में। तो A I C T E Lilavati award किसको दिया गया है? लीला दा ब्याह याद कर लो, बियानी इंस्टीट्यूट को दिया गया है। कहाँ पे? हमारी राजधानी में ही है, जयपुर के अंदर लोकेटेड है। याद कर लोगे, Biyani institute of science and management Vidyanagar के अंदर, जयपुर के अंदर लोकेटेड है। किस कैटेगरी में मिला ये भी याद कर लो, सेंट्रल मिनिस्ट्री द्वारा दिया गया है। ठीक है, एजुकेशन मिनिस्टर जो है हमारे शिक्षा मंत्री, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल जी, रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने दिया। ठीक है, उन्होंने इसकी अनाउंसमेंट की। कौन सी कैटेगरी में मिला ये याद करना ना भूलेगा, वुमेन्स हेल्थ कैटेगरी में, महिला स्वास्थ्य श्रेणी के अंदर ये अवार्ड हमारे बियानी इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस और मैनेजमेंट को दिया गया है, वुमेन हेल्थ सेक्टर। भूलोगे तो नहीं, आसान ही है, इतना मुश्किल तो नहीं है मेरे ख्याल से। ठीक है, चलो फिर एक ऑप्शन स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आ गया हमारे पास, स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू। पहला क्वेश्चन है, high powered committee on high education Rajasthan has recommended to change the system of Swayam Pathi student. मतलब कि राजस्थान के अंदर उच्च शिक्षा के ऊपर हाई पावर्ड मतलब कि बहुत ज्यादा शक्तिशाली, क्या होगी इसकी हिंदी, उच्च शिक्षा पर गठित उच्च अधिकार प्राप्त समिति ने ये रिकमेंड किया है, जो अपने यहाँ पे सिस्टम है ना स्वयं पाठी स्टूडेंट्स, उसको खत्म कर दो। स्वयं पाठी स्टूडेंट्स होता है जो बच्चे मतलब प्राइवेट हैं, स्कूल नहीं जा रहे, रेगुलर कॉलेज नहीं अटेंड कर रहे, ठीक है, इस तरह से, लेकिन वो एग्जाम देते हैं, ऐसा कुछ, ठीक है, कुछ कुछ वैसा वैसा सिस्टम है। तो ये बोल रहे हैं स्टेटमेंट वन तो ये हो गया कि उन्होंने कह दिया स्वयं पाठी सिस्टम वाला जो सिस्टम है उसको खत्म कर दो, क्योंकि अपने यहाँ पे अभी इंडिया में नई एजुकेशन पॉलिसी आ चुकी है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है implementation of open distance learning system has been recommended by the committee. और इसकी जगह पे क्या लेकर आओ, ओपन डिस्टेंस लर्निंग सिस्टम लेकर के आओ, ये इन्होंने रिकमेंड किया है। रिकमेंड मतलब इसकी अनुशंसा की है कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग सिस्टम आना चाहिए। ठीक है, ये दोनों पॉइंट क्लियर हो गए। हाई एम्पावर्ड कमिटी ने स्वयं पाठी सिस्टम को बंद करने की बात कही है, और ये और ऑप्शन दे रहे हैं वो कि दोनों स्टेटमेंट सही है और स्टेटमेंट ए दूसरे स्टेटमेंट से रिलेटेड है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है दोनों करेक्ट है लेकिन कोई रिलेशन नहीं है, दोनों आपस में संबंधित नहीं है किसी भी तरीके से, ये बोल रहा है। तीसरा बोल रहा है statement one is true, two is false, दूसरा झूठ है भाई, गलत है।
चौथा स्टेटमेंट है, statement one is false and two is correct, ठीक है। तो देखो सीधी सी बात है, स्वयं पाठी सिस्टम खत्म कर दो, उसकी जगह पे ओपन एजुकेशन लर्निंग सिस्टम ले आओ, तो दोनों रिलेटेड तो हुए ना, एक दूसरे से रिलेटेड है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए। और कौन से राज्य ने ये जो स्वयं पाठी सेल्फ स्टडिंग वाले जो स्टूडेंट्स का जो ये सिस्टम होता है उसको खत्म कर दिया? यूपी ने खत्म कर दिया, उत्तर प्रदेश ने जो है इसको क्या कर दिया है? खत्म कर दिया। याद रखोगे, भूलोगे तो नहीं, भूलना नहीं है भाई, ठीक है। प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री भंवर सिंह भाटी जी द्वारा गठित की गई थी ये कमेटी में कितने मेंबर्स थे? हाई एम्पावर्ड कमेटी में छह मेंबर्स थे। इसमें कौन कौन लोग थे ये बहुत ज्यादा नहीं याद करना। देखो ये कमेटी उच्च शिक्षा से रिलेटेड है। हमारे यहाँ पे उच्च शिक्षा किसको मानते थे पुराने जमाने में? जिसको वेद पाठ का ज्ञान हो। उस टाइम पे ये ज्यादा वेद पाठ का ज्ञान किसको हुआ करता था? ब्राह्मण को हुआ करता था। तो देखो मैं डिस्क्लेमर साथ में दे रही हूँ, सिर्फ याद कराने के लिए ट्रिक्स बता रही हूँ, किसी को हर्ट वर्ट हम कुछ नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, पहले बता रही हूँ मैं, ठीक है। तो higher education minister Bhanwar Singh Bhati ji ने ये कमेटी बनाई थी, छह मेंबर्स हैं इस कमेटी में। देखो जो प्रोफेसर्स हैं ना उनके नाम देखो जरा, जेएनवीयू के vice chancellor professor PC Trivedi, मैंने बोला वेदों का ज्ञान हो तो दो सरनेम में त्रिवेदी आ रहा है, पीसी त्रिवेदी, प्रोफेसर आईवी त्रिवेदी, ठीक है। तो त्रिवेदी त्रिवेदी तो याद रह जाएगा आपको। उसके अलावा ब्राह्मण, ब्राह्मण का एक सर, सरनेम मतलब सारे ब्राह्मण लगा लेते हैं जिसको हम शर्मा बोलते हैं, तो देव स्वरूप शर्मा, ठीक है, या वेद वेद वेदों की बात कर रहे हैं, देवताओं की बात करें, ऐसे याद कर लो। प्रोफेसर अशोक नागावत और बीके शर्मा, देखो दो शर्मा है, देवस्वरूप शर्मा, बीके शर्मा, दो त्रिवेदी हैं, पीसी त्रिवेदी, आईबी त्रिवेदी, एक बस अशोक नागावत याद कर लेना, ठीक है, इतना तो याद हो ही जाएगा, ठीक है। और साथ में हायर एजुकेशन के प्रिंसिपल सेक्रेटरी, मुख्य सचिव भी जो है, शासन सचिव, वो भी इसमें शामिल थे इस कमेटी के सदस्यों में। याद कर लोगे, बस हल्की नजर डालनी है, बाकी तो आपको रिकमेंडेशन याद करनी है। उच्च शिक्षा के अपने मंत्री याद हो ही गए, भंवर सिंह भाटी जी, ठीक है, राजस्थान के, ठीक है। इस कमेटी को केंद्र सरकार की ओर से, सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से जो एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है अपनी हायर एजुकेशन पॉलिसी, उसके तहत जो भी चेंजेस हमें अपने स्टेट में करने पड़ेंगे उसको तैयार करने के लिए, उसका ड्राफ्ट बनाने के लिए, उसका ढांचा बनाने के लिए ये कमेटी जो है क्रिएट की गई थी, इसको बनाया गया था और इसको कहा गया था। यूपी में जो स्वयं पाठी स्टूडेंट्स, प्राइवेट स्टूडेंट्स का जो सिस्टम है वो ऑलरेडी जो है खत्म कर दिया गया है। क्लियर है सबको? ठीक है, हाँ चलो आगे क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। हाँ, राजस्थान कैडर में, ठीक है, राजस्थान कैडर के 1989 के बैच के किस आईपीएस ऑफिसर को, मतलब इंडियन पुलिस सर्विसेज के किस ऑफिसर को क्या बनाया गया है, राजस्थान स्टेट पुलिस कमीशन का सेक्रेटरी बनाया गया है, यानी कि राजस्थान राज्य पुलिस आयोग के सचिव पद पर नियुक्त किया गया है। तो आंसर है मानवेंद्र सिंह, ऑप्शन है भूपेश खाजूवाला, तेजेंद्र खन्ना या फिर भूपेंद्र कुमार दक।
ठीक है, तो देखो मैं इसको बताती हूँ। पुलिस को देख के अगर बच्चे मूवी देख रहे हो, पुराने जमाने में देखते हो, पुलिस को देख के आपका दिल जो है धक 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 करने लग जाता है। पुलिस का डंडा दिखा नहीं और हमारे दिल के में धक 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 डरने लग जाते हो। तो ये जो सचिव इन्होंने बनाया है ना, स्टेट पुलिस कमीशन का सचिव जो इन्होंने बनाया, किसको बनाया, अब तो, तो आंसर समझ में आओगे, दिल आपका धक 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 कर रहा है। तो भूपेंद्र कुमार दक इसका आंसर होगा। क्या आंसर हो जाएगा इसका? भूपेंद्र कुमार दक, इनको अपॉइंट किया गया। याद कर लोगे, भूलोगे तो नहीं, ठीक है, भूलना नहीं है भाई, भूलना मना है। चलो ठीक है, अतिरिक्त, अच्छा इससे पहले जो है ये जो है भूपेंद्र कुमार दक जी जोधपुर के और जयपुर के पुलिस कमिश्नर भी रह चुके हैं, ठीक है। अभी जो है एडिशनल डीजी डीजीपी हैं ये, मतलब एडीजीपी, ठीक है, डीजीपी होते हैं सबसे ऊपर, फिर एडिशनल डीजीपी वो हैं, इनको अपॉइंट किया गया। जयपुर और जोधपुर के पुलिस कमिश्नर रह चुके हैं। इसके अलावा जेल डिपार्टमेंट में इंपॉर्टेंट पोजीशन, पुलिस की प्लानिंग में, वेलफेयर में, सब जगह पे इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। याद कर लोगे भूपेंद्र कुमार तक, ठीक है, ये आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रिप्स 2019। रिप्स मतलब राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन स्कीम जो है 2019 में, उसमें एक बदलाव किया गया, अमेंडमेंट किया गया, जिसको स्टेट गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया। कब कर दिया? 6 अप्रैल 2021 को, ठीक है। तो इन्होंने ये कहा कि हमारे राजस्थान में पहले किसी को रिसोर्ट खोलना है, ठीक है, उसको 5 एकड़ जमीन चाहिए थी। किसी को अम्यूजमेंट पार्क खोलना है, ठीक है, उसको 10 एकड़ जमीन चाहिए थी। अब ये जमीन घटा के रिप्स पॉलिसी के तहत Rajasthan investment promotion scheme, resort खोलने के लिए कोई आएगा तो इन्वेस्टमेंट ही करेगा ना, तो पहले उसको 5 एकड़ जमीन खरीदनी पड़ती थी। अम्यूजमेंट पार्क मतलब ये जैसे स्प्लैश वगैरह होते हैं, फन पार्क होते हैं, इसमें कुछ घूमने फिरने जा रहे हो तो 10 एकड़ जमीन चाहिए थी, ठीक है। तो अब हमें चाहिए और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी? जब ज़मीन की जो डिमांड है उसमें हम थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगे, थोड़ी कम कर देंगे, तो वो लैंड कम करके कितना कर दिया, 5 करोड़ से कम, 5 एकड़ से कम करके कितना कर दिया, 2 एकड़ कर दिया रिजॉर्ट के लिए, 2.5 एकड़ अम्यूजमेंट पार्क के लिए, रिजॉर्ट के लिए 3 एकड़ या 3.5 एकड़ अम्यूजमेंट पार्क के लिए, मतलब आप पढ़ लो 4, 4.5, और कोई डिसीजन अभी तक इसमें रिगार्ड नहीं लिया गया है, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं, तो बच्चों बिल्कुल कम कर दिया, आधा कर दिया, 5 का आधा कितना होता है, 2.5, तो रिसोर्ट के लिए तो 2 एकड़ कर दिया, ठीक है, और अम्यूजमेंट पार्क के लिए 2.5 एकड़। देखो दोनों में पहले गैप कितना था, 5 एकड़ का गैप था, अब जो है 0.5 एकड़ का गैप रह गया, सोचो जरा, ठीक है। तो रिसोर्ट के लिए सिर्फ 2 एकड़ याद कर लोगे, और अम्यूजमेंट पार्क के लिए 2.5 एकड़ जमीन जो है चाहिए होगी और खोल सकते हो, ठीक है। ये आपका हो गया इसमें, ठीक है, मनोरंजन पार्क के लिए ये, ठीक है। इसमें जो है इसमें जो है ये भी कर दिया गया है कि सोलर और विंड एनर्जी का, ठीक है, सोलर और विंड एनर्जी के कोई इक्विपमेंट लगा रहा है, ठीक है, अगर आप सोलर पावर प्रोजेक्ट मतलब कुछ लगा रहे हो जिससे आपके सोलर की, सोलर से आप पावर प्रोड्यूस होगे वहां पे, ठीक है, तो उसमें जो है employment grant to improvement manufacturing units of solar wind energy, इसके अंदर जो ग्रांट दी जाती थी ना, एम्प्लॉयमेंट रोजगार देने के लिए जो इनको ग्रांट मिलती थी, वो ग्रांट पचहत्तर परसेंट से बढ़ा के कितनी कर दी गई है, नाइन्टी परसेंट कर दी गई है, ठीक है, नाइन्टी परसेंट कर दी गई। सोलर और विंड एनर्जी की उपकरण निर्माण यूनिट, अगर कोई यूनिट ऐसी है जो सोलर पावर प्रोजेक्ट कुछ लगाना चाह रही है या विंड वाली, रोजगार अनुदान, तो वो जितने लोगों को अनुदान देंगे उनको उसका नाइन्टी परसेंट ग्रांट दिया जाएगा, जितने का भी वो रोजगार देने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें Ambedkar S C S T entrepreneur special package के अंदर भी इन्वेस्टमेंट लिमिट जो है, पहले जितनी भी इन्वेस्टमेंट लिमिट थी उसको पचास परसेंट कम कर दिया गया है, ठीक है। ये सारे डिसीजन किसमें लिए गए हैं, रिप्स दो हज़ार उन्नीस के अंदर ये डिसीजन लिए गए हैं, ठीक है, याद कर लोगे इसको, ठीक है। Ambedkar S C S T entrepreneur special package में फिफ्टी परसेंट कम कर दिया गया, याद कर लोगे, भूलोगे तो नहीं, भूलना नहीं है भाई, ठीक है। अच्छा, सबको पीडीएफ मिलेगी Telegram channel पे, आई होप अब तो कोई टेंशन नहीं होती होगी। अच्छा, इसमें और भी डिसीजन लिए गए, जेम्स और ज्वेलरी का जो सेक्टर था, ठीक है, रिप्स दो हज़ार उन्नीस के मुताबिक जब आपको चाहिए ना, जब तक ये इंडस्ट्री थी, अब इसको हम चाह रहे हैं कि ये और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आए, तो इसको चेंज करके किस में डाल दिया, इसको सर्विस सेक्टर में डाल दिया है, रिप्स दो हज़ार उन्नीस के सर्विस सेक्टर में, ठीक है। किस कौन से सेक्टर को जोड़ दिया, जेम्स एंड ज्वेलरी वाले सेक्टर को, क्योंकि हम बहुत अच्छा एक्सपोर्ट करते हैं जेम्स एंड ज्वेलरी में। कौन से नंबर का एक्सपोर्ट है राजस्थान से, चौथा सबसे बड़ा निर्यात हमारे यहाँ पे जेम्स एंड ज्वेलरी का ही होता है। तो इसको रिप्स के राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन स्कीम के कौन से सेक्टर में डाल दिया, सर्विस सेक्टर, सेवा क्षेत्र में शामिल कर दिया गया है, ठीक है। ई व्हीकल्स की प्रोडक्शन के लिए, ई व्हीकल कोई लगाना चाहता है, वो बैटरी से चलने वाले ऑटो जो आते हैं जैसे, ठीक है, उनकी प्रोडक्शन के लिए इन्वेस्टमेंट लिमिट, पहले था कि आपको ई व्हीकल का प्रोडक्शन का प्लांट लगाना है पचास करोड़ रुपए चाहिए, अब उसकी इन्वेस्टमेंट कम कर दी, कितनी लिमिट कर दी, पच्चीस करोड़ से भी आप शुरुआत करना चाह कर सकते हो अगर आप ई व्हीकल लगाना चाहते हो, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल अगर आप लगाना चाहते हो, ठीक है। तो ये पचास से पच्चीस करोड़ कर दिया, याद कर लोगे। रिसोर्ट के लिए जमीन दो एकड़ कर दी और अम्यूजमेंट पार्क के लिए ढाई एकड़ कर दी, पांच और दस से घटा के, ये हमने पढ़ा रिस्पेक्टिवली। और इसके बाद हमने ये पढ़ा कि जो सोलर पावर, विंड पावर वाली जो आ, कोई भी प्रोजेक्ट लगाएगा उसको एम्प्लॉयमेंट ग्रांट जो मिल रही थी एम्प्लॉयमेंट के लिए, वो पचहत्तर परसेंट से बढ़ा के कितना नाइन्टी परसेंट कर दिया गया, ठीक है। एक और फैक्ट हमने पढ़ा है, वो भी देख लेते हैं।
हाँ, doctor B R Ambedkar S C S T, ठीक है, उद्यमी प्रोत्साहन विशेष पैकेज के अंदर इन्वेस्टमेंट लिमिट 50 करोड़ से घटा 50% तक कम कर दी गई है, ठीक है, 50% कम कर दी, कितना है ये नहीं लिखा है, 50% कम कर दी, ठीक है। अच्छा खत्म ही नहीं हो रहा ये तो, और क्या कर दिया इसमें, और जो है कुछ यूनिट्स जो कि 31 मार्च 2014 तक की उनकी टाइम लिमिट थी, 2021 तक सॉरी, ठीक है, 31 मार्च 2021 तक की टाइम लिमिट थी कि इनसे प्रोडक्शन शुरू हो जाना चाहिए, लेकिन किसी भी कारण की वजह से प्रोडक्शन शुरू नहीं हुआ, तो उनको दो साल का और टाइम दे दिया है कि दो साल के अंदर अंदर अपना प्रोडक्शन शुरू कर लो। इकतीस मार्च 2023 तक की उनकी उत्पादन करने के लिए जो सीमा है वो बढ़ा दी गई है। याद कर लोगे ये सारे पॉइंट्स, ठीक है, ये एक बार नजर डालोगे हो जाएंगे, ठीक है, इनका कोई बहुत खास रट्टा नहीं मारना होता, लेकिन आपको याद जरूर रह जाएंगे, ठीक है। अब राजस्थान में पहली बार पहली बार वुमेन क्रिकेट जो है एक एकेडमी स्टार्ट की गई है पहली बार, ठीक है, महिलाओं की क्रिकेट के लिए सात अप्रैल दो हजार बारह इक्कीस को, क्या आज मुझे उल्टा पुल्टा दिख रहा है ना, सात अप्रैल 2021 को उस क्रिकेट एकेडमी का ये नाम पूछना आपसे, क्रीडांगल जयपुरिया, खेलोदय क्रिकेट एकेडमी या फिर तेजामय क्रिकेट एकेडमी। और ये क्वेश्चन मेरा कराया हुआ है Current Affairs में पहले ही वालों में, तो इसका आंसर आएगा खेलोदय क्रिकेट एकेडमी। कौन सी एकेडमी की गई है? खेलोदय क्रिकेट एकेडमी। तो आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद कर लोगे। खेलोदय महिलाओं के खेलने का जो है समय उदय हो गया है। इसकी शुरुआत किसने की है? जयपुरिया क्रिकेट एकेडमी ने की है। जयपुरिया जो इनका ऑडिटोरियम है वहां पे की है, ठीक है, हाँ। और किसके साथ मिलके? जयपुरिया की आवास फाउंडेशन के साथ मिलके जयपुरिया विद्यालय का जो कैंपस है उसके अंदर की है, ठीक है। तो किसने स्टार्ट किया है ये? जयपुरिया क्रिकेट एकेडमी ने इसको स्टार्ट किया है। ये स्पेशली अभी जो शुरू हुई है तो महिला क्रिकेटर्स के लिए हो रही है, तो क्या दूसरे गेम शामिल नहीं है? ऐसा कुछ नहीं है, धीरे धीरे करके इसमें दूसरे स्पोर्ट्स भी शामिल किए जाएंगे। अभी हाल फिलहाल खेलोदय क्रिकेट एकेडमी स्पेशली जो है महिलाओं के लिए क्रिकेट के लिए शुरू की गई है, लेकिन बाकी सारे गेम्स इसमें बहुत जल्दी ऐड किए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद next question sports related question आ गया फिर से। परवेज आलम जो कि राजस्थान के हैं, इन्होंने टेंथ फेडरेशन कप कंपटीशन हुआ था, ठीक है, जो कि इंडियन बॉडी बिल्डर फेडरेशन के द्वारा रखा गया था लखनऊ के अंदर। तो परवेज आलम ने इसमें हमें कौन सा मेडल जितवाया? गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज या फिर तीनों ही दिलवा दिए? तीनों तो हो ही नहीं सकता आंसर, इतनी तो कॉमन सेंस है, हमको पता है।
तो इन्होंने जो है हमें रजत, रजत का मतलब है सिल्वर मेडल जितवाया। कौन सा मेडल जितवाया है? Silver medal. इसी प्रतियोगिता में राजस्थान के एक और प्लेयर हैं जिन्होंने हमें कांस्य पदक, कांस्य यानी कि ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया, जिनका नाम है मुकेश चौधरी, जिनका नाम है मुकेश चौधरी। परवेज आलम ने सिल्वर मेडल दिलवाया है, ठीक है, बॉडी बिल्डिंग वाली जो चैंपियनशिप थी इनकी, और मुकेश चौधरी ने ब्रॉन्ज मेडल अपने को दिलवाया। तो जो सेकेंड और थर्ड जो मेडल्स हैं वो हमारे पास ही आए हैं, ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है क्योंकि ये भी अभी अभी ही शुरू किया गया है, ठीक है। जैसे अभी पढ़ा था ना life time achievement export Ratan award, वैसे तो एक्सपोर्ट्स के लिए प्रोत्साहन के लिए हर साल अवार्ड दिए जाते हैं, लेकिन रतन वाला स्पेशली इसी साल शुरू किया है। सिमिलरली वर्ष 2020-21 में सीनियर कैटेगरी के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देने के लिए Sundar Kanti Joshi award senior category में 3 अप्रैल 2021 को किसको देने के लिए अनाउंस किया गया, ठीक है। ये भी देखेंगे किस चीज का होता है ये अवार्ड, वुमेन क्रिकेट का, महिलाओं के कौन सी क्रिकेट प्लेयर को ये अवार्ड मिला, प्रियंका शर्मा, सिमरन चौधरी, आयुषी गर्ग या फिर अनुष्का पांगेल, ठीक है। आई थिंक इनको पंगेल पांगेल बोलते होंगे, ठीक है। हाँ, इंग्लिश की प्रोनाउंसिएशन पे ज़्यादा नहीं जाना होता, वो इतनी तो इंग्लिश अंग्रेज भी नहीं बोलते, तो हमें क्या ज़रूरत पड़ी है, ठीक है। आप याद कर लो बस, पंगेल, बात खत्म। तो ये अवार्ड जो जीता है प्रियंका शर्मा ने जीता है। कौन से वर्ष के लिए, ये यहाँ पे जरूर ध्यान रखना आपको। प्रियंका शर्मा को जो ये अवार्ड जीता है इन्होंने सीनियर वर्ग में क्रिकेट के अंदर 2020-21 के लिए, कौन से ईयर के लिए, 2020-21 के लिए। इनकी अनाउंसमेंट अभी हुई है कि अभी देंगे, 2021 से ही शुरू हो रहे हैं सुंदर कांति जोशी अवार्ड। लेकिन आपको ये चीज ध्यान रखनी है, ये दिए गए पिछले साल के लिए भी दिए, 19-20 की भी अनाउंसमेंट कर दी और 20-21 के। तो 20-21 का तो गया प्रियंका शर्मा को, सीनियर कैटेगरी की बात कर रहे हैं, ठीक है। और 19-20 का पिछले साल के लिए किसको दिया गया, अनाउंसमेंट उसकी भी कर दी, आयुषी गर्ग को दिया गया। पिछले साल का 19-20 का सीनियर कैटेगरी में किसको गया है, आयुषी गर्ग को गया है, ठीक है। जूनियर कैटेगरी के अंदर ये अवार्ड दिया गया सिमरन चौधरी को, ठीक है। जूनियर कैटेगरी में 2019-20 के लिए किसको दिया गया, सिमरन चौधरी को दिया गया। याद कर लोगे, सिमरन चौधरी, आयुषी गर्ग पिछले साल के 19-20 के, एक जूनियर कैटेगरी में, एक सीनियर कैटेगरी में, प्रियंका शर्मा सीनियर कैटेगरी में, इनको अभी 2020-21 के लिए दिया गया। याद कर लोगे, सुंदर कांति जोशी अवार्ड कौन सा गेम है, क्रिकेट गेम है, महिलाओं के लिए ये अवार्ड दिया गया, ठीक है। देखो इनकी क्या बताया मैंने, शुरुआत अभी हुई है, महिला दिवस पर 8 मार्च 2021 को ही ये अवार्ड स्टार्ट किए गए हैं, लेकिन पिछले साल से दिए गए, 19-20 का भी दिया, 20-21 का भी अनाउंस किया। किस क्लब ने ये अवार्ड शुरू किया है पूछ सकते हैं, तो राधा निवास क्लब के द्वारा ये शुरू किए गए हैं, ठीक है। किसने शुरू किए हैं, राधा निवास क्लब के द्वारा, ठीक है। याद कर लोगे, राधा निवास क्लब के द्वारा शुरू किए गए हैं। जैसे खेलोदय अकेडमी कौन खोल रहा है, जयपुरिया क्रिकेट फाउंडेशन खोल रही है, तो सिमिलरली वैसा वैसा कुछ है राधा वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, एसएमएस जो हमारा कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज है जयपुर का, ठीक है, मैं आप लोगों के आगे तो आज कुछ ज्यादा ही अड़ गई मुझे लग रहा है, देखो आप क्वेश्चन पढ़ो शाबाश। एसएमएस जो मेडिकल कॉलेज है हमारा सवाई मानसिंह कॉलेज जयपुर का, गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी डिपार्टमेंट, गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी डिपार्टमेंट कौन सा होता है? स्टमक वाला, स्टमक वाला मतलब पेट वाला, इंटेस्टाइन वाला डिपार्टमेंट होता है, उसको बोलते हैं। तो हमारे यहाँ के गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के, गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी, ठीक है, किस असिस्टेंट प्रोफेसर को doctor Farooq Abdullah best research paper award दिया गया? ये वही डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला है जम्मू कश्मीर वाले, ठीक है। और और दूसरा एग्जाम्पल तो और कौन है राजस्थान से, क्या रिलेशन है इनका बताओ मुझे, बताओ इनका doctor Farooq Abdullah best research paper award अपने राजस्थान से क्या रिलेशन है, बताओ बताओ बताओ। इनकी जो बेटी है ना वो अपने राजस्थान की बहू है, है ना, किसके साथ शादी हुई है? हमारे डिप्टी सीएम जो थे कौन, सचिन पायलट, है ना, बन गया ना कनेक्शन, देखो जरा। तो किसको ये अवार्ड दिया गया है? Doctor Sudhanshu Chatterjee, doctor Mahima Gaur, doctor Sudhir Maharshi या फिर डॉक्टर तीरथ कुलक्षेत्रा, किनको इन्होंने ये अवार्ड जो है वो जीता है, बताओ। आता है? आता है तो सही सही है, नहीं आता तो हम आंसर देखते हैं। इसका आंसर है डॉक्टर सुधीर महर्षि। किनको दिया गया भाई? रिसर्च करनी है, महर्षि, डॉक्टर सुधीर महर्षि को दिया गया। जम्मू कश्मीर वाले देखो लिखा हुआ है फॉर्मर सीएम, उन्हीं के नाम पर ये अवार्ड है, ठीक है। तो राजस्थान के किसी बंदे को, अब ये मत सोच लेना सिफारिश से जीत लिया, ऐसा कुछ नहीं है, अप्रोच से नहीं जीता, काम से ही जीता है डॉक्टर सुधीर महर्षि, ठीक है, याद कर लोगे। अच्छा, नेशनल हैंडबॉल कंपटीशन हुआ मेल का, मैन का नेशनल हैंडबॉल कंपटीशन हुआ, ठीक है, सीनियर मेंस कैटेगरी 2020, कहाँ पे? इंदौर में, मध्य प्रदेश के इंदौर के अंदर। तो यहाँ पे जो हमारी राजस्थान की हैंडबॉल टीम थी, इस सीनियर वाली, सीनियर मैन वाली जो थी पुरुष वर्ग की, ठीक है, सीनियर मतलब सीनियर, हिंदी में भी सीनियर ही बोलोगे, सीनियर कैटेगरी के अंदर कौन सा मेडल दिला के लाए हैं हमें? गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज या फिर कोई भी नहीं। अब कोई भी तो नहीं होगा आंसर, कोई ना कोई मेडल तो अपन ने जीता ही होगा। तो देखते हैं कौन सा मेडल जीता है, कांस्य यानी कि ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। राजस्थान की टीम जो है 4 अप्रैल 2021 को ये मैच हुआ था, सेमीफाइनल, दिल्ली से हार गए हम, दिल्ली से हार गए तो हमें ब्रॉन्ज मेडल मिला इसमें, ठीक है। अब ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इतना इंपॉर्टेंट थोड़ा थोड़ा इसलिए है कि इस प्रतियोगिता के अंदर 18 साल में हमें जाके मेडल मिला है। कितने साल में? 18 साल में। इससे पहले 2003 में आया था, अभी 2021 में मिल रहा है हमें। किसके अंदर? हैंडबॉल कंपटीशन जो नेशनल लेवल पे होती है, उस टाइम पे ये हुई थी भिलाई छत्तीसगढ़ के अंदर, और तब हमने सिल्वर मेडल जीता था। तो ऐसा हो गया ना ओलंपिक पे जैसे हॉकी टीम ने, इंडिया ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो वैसे ही हमने हैंडबॉल के अंदर अपने नेशनल गेम में अच्छा परफॉर्मेंस किया। पहले हमें 2003 में कभी सिल्वर मेडल मिला था, अभी चलो शुरुआत अच्छी हो गई, ब्रॉन्ज मेडल हम लोगों को मिल गया। याद रख लोगे, भूलोगे तो नहीं, भूलना नहीं है भाई।
अगला क्वेश्चन है which of the following is not correct. ठीक है, इस क्वेश्चन को पढ़ो। राजस्थान में जो नई वुमेन पॉलिसी आई है 2021, उसके बारे में स्टेटमेंट दे दिए, चार स्टेटमेंट दे दिए आपको। अब पूछ क्या रहा है, which of the following is not correct. Correct नहीं पूछ रहा, क्या पूछ रहा है वो, which of the following is not correct ये पूछ रहा है। तो देखो, स्टेट ने नई वुमेन पॉलिसी जारी कर दी, स्टेट गवर्नमेंट ने करी है for overall development of women and girl child. तो ये तो सबको समझ में आ रहा है, महिलाओं और जो बच्चियां हैं उनकी ओवरऑल समन्वय विकास के लिए इस नीति को लॉन्च किया। ठीक है, ये जो पॉलिसी लॉन्च की गई, ठीक है, शुरू की गई, कब की गई है, अब इसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं याद करना। इक्कीस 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 सन चल रहा है, 21वीं सदी की महिलाएं याद कर लो, 21वीं सदी की महिलाएं कैसी हों, ठीक है, इतना याद रह जाएगा। और नवरात्रे कब आते हैं, मोस्टली अप्रैल में आते हैं, माता रानी के दिनों में महिलाओं की बात हो रही है, ठीक है, तो अप्रैल 21 अप्रैल 2021 को इसकी अनाउंसमेंट की गई। कब, कस्तूरबा गांधी जी की बर्थ एनिवर्सरी पे। ठीक है, अब ये आपको बताना है ये स्टेटमेंट सही है या गलत, मैं कुछ नहीं कह रही, मैं तो आपको ऑप्शन दिखा रही हूँ अभी। ठीक है, इस पॉलिसी का पर्पस ये है कि बेटर कोऑर्डिनेशन बने, किसमें, महिलाओं के जो अलग अलग विभाग है अपने यहाँ पे और गर्ल्स वेलफेयर के जितने भी डिपार्टमेंट हैं उन सब के अंदर अच्छा सा समन्वय हो। ये पॉलिसी हेल्पफुल होगी किसके लिए, अडोलेसेंट गर्ल्स, ठीक है, और वुमेन के लिए सेफ और वो सुरक्षित रहेंगी और उनका सशक्तिकरण होगा। ठीक है, प्रदेश में बालिकाओं के लिए और जो किशोरावस्था में महिलाएं हैं उनको सुरक्षित और सेफ एनवायरनमेंट प्रोवाइड करने के लिए। इसमें से जब इस तरह के क्वेश्चन हो ना, कई बार कॉमन सेंस लगा लेनी पड़ती है। देखो, कोऑर्डिनेशन तो बढ़ ही जाएगा, अच्छा और क्या नहीं होगा कोऑर्डिनेशन, ऐसा तो नहीं हो सकता। उनको सेफ भी करेगी, सिक्योर भी करेगी, एम्पावर भी करेगी, ये भी होगा। 2021 के लिए नई पॉलिसी आई है, ये अगर आपने सुन रखा होगा तो ठीक है। तो स्टेटमेंट गलत कौन सा लग रहा है, सेकंड स्टेटमेंट गलत लग रहा है। तो देखते हैं इसमें क्या गलत है, क्या गलती है इसके अंदर आई है। ठीक है, तो देखो इसमें महिलाओं के लिए ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारे पहलू को टच किया गया है इसके अंदर। स्टेट गवर्नमेंट ने इसमें बी ऑप्शन गलत है, अभी देखेंगे क्यों गलत है ये, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट ने बहुत सारे पॉइंट्स जो है इंक्लूड किए हैं आ, महिलाओं के बर्थ, जन्म से रिलेटेड उनके ऊपर, उनका सर्वाइवल अच्छा हो, उनकी हेल्थ अच्छी हो, एजुकेशन अच्छी हो, ट्रेनिंग अच्छी हो, लाइवलीहुड आजीविका अच्छी हो, हाउसिंग प्रॉपर्टी ऑनरशिप में उनको कुछ मिले, पॉलिटिकल और सोशल एम्पावरमेंट का, सारे के सारे उनके महिलाओं के सशक्तिकरण की इस पॉलिसी में बात की गई है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये जो पॉलिसी बनाई है किसके तहत बनाई है, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं हमें 2030 तक जो अचीव करने हैं ना, उसको मद्देनजर रख के बनाई गई है। ठीक है, तो इस पॉलिसी में ये बदलाव हुआ है। सॉरी सॉरी एक मिनट बच्चों, 2021 वाली पॉलिसी के अंदर, ठीक है। इसके अंदर मेन फोकस क्या है ये भी पूछ सकते हैं। तो 2021 की पॉलिसी का फोकस ये है वुमेन का जो कैटेगराइजेशन किया है कि कौन सी कैटेगरी वाली महिलाओं के लिए क्या एनवायरनमेंट होना चाहिए, क्या पॉलिसी होनी चाहिए, वो उनको अलग-अलग अच्छे तरीके से किया है, ठीक है। महिलाओं के जो समूह हैं उनका वर्गीकरण, उनका कैटेगराइजेशन, उनका क्लासिफिकेशन बहुत अच्छे से किया है। देखते हैं कैसे क्या किया है इन्होंने, देखो, ठीक है। पॉलिसी नोटेड दैट राजस्थान का इनिशिएटिव लिया, वन स्टॉप सेंटर बनेगा, अपराजिता सेंटर, जो कि जयपुर में 2013 में सेटअप किया गया था और इसमें जो है निर्भया फंड को हमने यूटिलाइज भी किया था, ठीक है। और इसको सखी के रूप में, वन स्टॉप सेंटर के रूप में हमने वो किया था, एक्सेप्ट किया था, ठीक है। तो ये तो पुरानी बात बता रहे हैं। इसके बाद देखो हमारी जो पहले वुमेन पॉलिसी है वो कब आई थी, 2013 में आई थी, ठीक है। जो 2021 वाली पॉलिसी है आपसे पूछेंगे अनाउंसमेंट क्या दिया था ऑप्शन में, 21 अप्रैल 2021 को। आपको देख के लगेगा स्टेटमेंट बड़ा सही है। इसकी जो अनाउंसमेंट हुई थी ना वो बजट में हुई थी, 2020-21 के बजट में गहलोत जी ने इस स्कीम की अनाउंसमेंट की थी। और जो एक और गर्ल पॉलिसी चली आ रही थी 2013 की, वो इसके साथ मर्ज हो जाएगी, ऐसा उन्होंने कहा था। ये पॉइंट याद कर लोगे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके। और नई पॉलिसी के अंदर फोकस ये है, एक तो कैटेगरी बहुत अच्छे से डिस्क्राइब कर दी है महिलाओं की कास्ट, उनके सोशल स्टेटस को लेके, माइनॉरिटीज, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को लेके, ठीक है। तो बहुत सारी कैटेगरीज बना दी, जैसे S C, S T, tribe, primitive tribe, nomadic tribe, ठीक है, ट्राइब्स की भी आगे कर दिया, माइनॉरिटी, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, और उनके ऑक्यूपेशन पैटर्न पे भी ध्यान दिया गया है, कौन सी महिला किस सेक्टर में काम कर रही है उनको भी अलग से कैटेगराइज किया गया है। जैसे अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रही है, माइग्रेंट वर्कर है, सिलिकोसिस विक्टिम है, सिलिकोसिस जो सिलिका ज़्यादा इनहेल कर लेते हैं, ऑक्यूपेशनल डिजीज होता है, सिलिका फैक्ट्री किसी में काम कर रहे हैं वहां पे सिंगल महिला है, डेस्टिट्यूड महिला है उसमें, ठीक है। तो ये चीज़ है, ये क्वेश्चन है। तो ये पॉलिसी जो है अप्रूव कर दी गई 2021 में, याद कर लोगे, ठीक है। सेकेंड टाइम है जब गवर्नमेंट हमारी इनके लिए आई है, पॉलिसी के लिए आई है। पहली पॉलिसी जो है अप्रूव की गई थी ऐसी 2000 के अंदर, ये आपको याद रखना है। राजस्थान की पहली महिला नीति अगर कोई आपसे पूछ ले कब आई थी, 2000 के अंदर फॉर्मुलेट की गई थी, 2000 के अंदर। अभी जो है ये सेकेंड टाइम है गवर्नमेंट जो है नई पॉलिसी के साथ जो है आई है, ठीक है। हाँ, तो गवर्नमेंट का यही कहना है, दो हज़ार तीन, दो हज़ार के अंदर अलग गोल थे, अब हमारे अलग गोल है।
अब इसमें दो पॉइंट याद करने हैं, एक तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के मुताबिक, एक कैटेगराइजेशन बहुत अच्छा हुआ है, तीसरा अनाउंसमेंट बजट के अंदर हुई थी 2020-21 वाले बजट में इसकी अनाउंसमेंट हुई थी कि सरकार एक नई महिला नीति लेकर के आएगी, ठीक है। बाकी सारे ये पॉइंट्स तो नॉर्मल पॉइंट्स हैं इसके अंदर सारे के सारे, ठीक है। जेंडर इक्वेलिटी होनी चाहिए, ठीक है, create congenial and virus violence free environment, हिंसा ना देखे, हेल्थ, एजुकेशन, सिक्योरिटी, ये सारी चीज़ें, political, social, economic empowerment, gender sensitization, सारे यही हैं, ठीक है। पार्टिसिपेशन बड़े महिलाओं का एम्प्लॉयमेंट में, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में, डिस्क्रिमिनेशन ना हो, ठीक है। ट्रांस वुमेन जो हैं, जो हमारी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, उनको मेन स्ट्रीम ऑफ सोसाइटी में लेकर के आना, ये भी नई महिला पॉलिसी में लिखा गया है। और जेंडर रिस्पॉन्सिव बजट, बजट के अंदर विशेष तौर पे महिलाओं के ऊपर ध्यान देना, ये सारे जो हाईलाइट्स हैं कौन सी जो नई वुमेन पॉलिसी आई है 2021 उसके बारे में बता रहे हैं, ठीक है। बोर तो नहीं हो रहे, बता देना भाई मुझे, ठीक है, क्योंकि अभी हम थोड़ा और पढ़ने वाले हैं, ठीक है, अभी और पढ़ेंगे। देखो आदिवासियों के आस्था का केंद्र है, सबको पता है, बनेश्वर धाम डूंगरपुर में मेला लगता है, ठीक है। तो यहाँ का जो डेवलपमेंट बोर्ड है वो बनाया गया। इस डेवलपमेंट बोर्ड के चेयरमैन किसको बनाया गया? अमोलानंद जी महाराज को, अच्युतानंद जी महाराज को, पंडित भानु प्रसाद को, या फिर पंडित मंगल मूर्ति राम को, किसको बनाया गया भाई ये पूछ रहे हैं आपसे। तो अच्युतानंद महाराज जी को बनाया गया है, याद करना है। बनेश्वर धाम के चेयरमैन किसको बनाया गया है? अच्युतानंद जी को बनाया गया। याद रख लोगे, भूलोगे तो नहीं, भूलना नहीं है, ठीक है। अच्छा, इस बोर्ड के सदस्य सचिव, मेंबर सेक्रेटरी कौन होंगे? जो डूंगरपुर के एडीसी, डीसी मत करके आ जाना इसमें, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होंगे भाई, हर जगह पे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आ रहे हैं, नहीं, डूंगरपुर के लोगों के लिए कौन है? एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो है वो इसके मेंबर सचिव होंगे, ठीक है। इस बोर्ड का काम क्या होगा? सारे देखेंगे जो भी आसपास नदियां हैं, रिवर हैं, धाम हैं, उनको प्लान आउट करना, उनको अच्छे से ठीक ठाक करना, वही सारा काम होगा। क्लीनलीनेस देखना, ठीक है। तो ये सारी उनका मेंटेनेंस करना, नया काम जो भी आ जाए वहां पे, जो भी डैम्स वगैरह है बनेश्वर धाम के आसपास, उनको अच्छे से देखना, ठीक है। धाम की नदियों से कोई प्रदूषण हो रहा है उसको रोकना, ठीक है, कोई नया प्लान आया उसको इम्प्लीमेंट कराना, तो ये सारे काम ये करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सेंट्रल सरकार का, सेंट्रल सरकार ने, क्या बोल रही हूँ, सेंट्रल सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, अच्छा, बीकानेर मेगा फूड पार्क की अप्रूवल दे दी सेंट्रल गवर्नमेंट ने दे दी। मेगा फूड पार्क जो स्कीम है उस योजना के तहत मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग जो सेंट्रल गवर्नमेंट की है, केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय द्वारा जो स्कीम चल रही है, मेगा फूड पार्क स्कीम, तो उन्होंने परमिशन हमें मिल गई है कि बीकानेर में एक और मेगा फूड पार्क बनेगा। एक तो डिस्ट्रिक्ट पे क्वेश्चन आएगा, अब वो पूछ रहे हैं बीकानेर के भी किस एरिया के अंदर मेगा फूड पार्क बनने जा रहा है, पलाना, खाजूवाला, नोखा या फिर अनूपगढ़। तो इसका क्या आंसर है? देखो जितना खाओगे पियोगे, ठीक है, उतना ही फलोगे फूलोगे, तो उससे याद कर लो पलाना, पालने के अंदर बैठ के खा रहे हो पी रहे हो फल फूल रहे हो, और क्या चाहिए आपको, तो इसका आंसर है पलाना। बीकानेर के अंदर कहाँ पे? पलाना के अंदर, ठीक है। पलाना में एक मिनरल मिलता है, कौन सा मिनरल मिलता है मुझे बताओ, ये मैंने जब पिछली प्रतिबद्ध सीरीज की थी तब की थी, ठीक है। जिप्सम मिलता है यहाँ पे या नहीं मिलता है, या मिलता है तो क्या मिलता है आप लोग बताना, मैं कई बार करा चुकी हूँ, ठीक है। ये हो गया, चलो ठीक है। तो इसकी जानकारी हमें किसने दी? सेंट्रल फूड प्रोसेसिंग जो मिनिस्टर है अर्जुन मेघवाल जी ने 7 अप्रैल 2021 को ये बताया कि बीकानेर मेगा फूड पार्क कुल टोटल कितना पैसों से बनने वाला है, 200 से 250 करोड़ की लागत आएगी इसमें। कितनी? 200 से 250 करोड़ की आएगी। सेंट्रल गवर्नमेंट कितना इसमें दे रही है अनुदान, हमें कितनी कितने फंड का इन्वेस्टमेंट करने वाली है, 50 करोड़ का करने वाली है। ग्रांट देगी, ग्रांट मतलब जो वापस नहीं देना, ठीक है। लोन होता है जो वापस देना होता है, ग्रांट मतलब दे दिया तो दे दिया, अनुदान ये वापस नहीं करना हमें सेंट्रल गवर्नमेंट को, ठीक है। तो 50 करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगी, बाकी जो है जो कंपनी बना रही है वो लगाएगी, बाकी पैसे कौन सी कंपनी बना रही है इसको ये भी पूछा जाएगा। तो इसको Shri Ram mega food park private limited द्वारा इसकी इसको परमिशन मिली है, तो वो डेवलप करेगी Shri Ram mega food park private limited, ठीक है। इसके लिए कितनी जमीन के ऊपर ये मेगा फूड पार्क बनेगा? कम से कम पलाना के अंदर 50 हेक्टेयर जमीन के ऊपर ये पार्क बनाया जाएगा। कितनी? 50 हेक्टेयर लैंड के ऊपर। याद कर लोगे, भूलोगे तो नहीं, बता देना भाई, ये तो आसान आसान से क्वेश्चन है। देखो अब तो बहुत आसान क्वेश्चन आ गए, थोड़े से क्वेश्चन रह गए। बीसलपुर और ईसरदा डैम के अंदर काली सिंध नदी का पानी लाएंगे, ठीक है, डैम बना के। उस डैम का नाम पूछ रहा है, कौन सा डैम बनेगा जिससे काली सिंध का पानी बीसलपुर और ईसरदा बांध में आ जाने वाला है? नैनवा, नवनेरा, कोटला या फिर तिरावा। तो देखो बिल्कुल नए नवेला बांध बना रहे हैं, नवेरा सवेरा हो रहा है, ऐसे याद कर लो, नवनेरा इसका आंसर है, ठीक है। क्या आंसर है इसका? नवनेरा, नवनेरा बैराज। कौन सा डैम बनाने जा रहे हैं हम लोग? नवनेरा बैराज। आज ये मेरा माइक गिरेगा, पता नहीं मेरे पैरों में आज क्या हो गया, बार बार अटक रहा है, मुझे भी नहीं पता, ठीक है। नवनेरा, ठीक है। इससे राजस्थान के कितने जिलों को पानी मिल जाएगा? बीसलपुर ईसरदा कितने जिलों को पानी मिल जाएगा? ये तो सबको पता होगा, बीसलपुर कहाँ पे है, ईसरदा कहाँ पे है, सवाई माधोपुर टोंक यहीं पे है ये सब। तो वही जिले आगे देखो, टोंक सवाई माधोपुर, ठीक है, टोंक सवाई माधोपुर आ गया, कोटा बूंदी आ गया, हाड़ौती का, अजमेर दौसा आ गया, ठीक है, और जयपुर आ गया। देखो इसको ऐसे नहीं याद हो रहा ना, टेढ़ा करके याद कर लो। हाड़ौती के पहले दो जिले आ गए, कोटा बूंदी, ठीक है, ये याद कर लिया, कोटा बूंदी आ गया आपका, ठीक है। उसके बाद अजमेर संभाग के जिले, अजमेर डिवीजन के कौन कौन से? अजमेर, टोंक, ठीक है, अजमेर, टोंक और सवाई माधोपुर। सवाई माधोपुर कौन सी उसमें आएगा डिवीजन में, ये देख लेना सवाई माधोपुर कौन सी में आएगा। अजमेर टोंक तो एक ही के अंदर सवाई माधोपुर में ही आता है ये भी, है ना। अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर, नागौर, चारों एक ही डिवीजन का पार्ट है, तो तीन इसमें आ रहे हैं, ठीक है, ये याद कर लो। और जयपुर और दो सौ दौसा दोनों जयपुर डिवीजन का पार्ट है, तो वो ठीक है, तो आपको याद करने के लिए याद कर सकते हो। कोटा संभाग के दो जिले, ठीक है, अजमेर संभाग के तीन जिले और दो जो हैं जयपुर डिवीजन के, ठीक है, याद कर लोगे ऐसे, इन जिलों को इससे बेनिफिट होगा। नवनेरा बैराज कहाँ बन रहा है, जिला भी पूछ सकते हैं, पर्टिकुलर स्पेसिफिक जिला, तो ये नया नवेरा जो बैराज है वो बनेगा कोटा के अंदर, काली सिंध का पानी जो है वो इसमें लाया जाएगा, याद कर लोगे। बिसलपुर ईसरदा डैम बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है, ठीक है। बस ये तो मैप मैंने ऐसे ले लिया था कि जिले याद करा दूंगी आपको कौन कौन से हैं। देखो जयपुर और दौसा बॉर्डर टचिंग है, देखो जरा, ठीक है, इनको बेनिफिट जाएगा इससे। और किसको जाएगा, कोटा बूंदी बॉर्डर टचिंग है, इनको जाने वाला है। अजमेर के देखो, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर एक लाइन में, तो वो वो जिले लिए इन्होंने जो एक लाइन में, तो कुल मिला के हम देखें तो ये वाला पार्ट हो गया अपने राजस्थान का, जहां पे बिसलपुर ईसरदा से जो नवनेरा डैम बनाया जाएगा कोटा के अंदर, इस इस एरिया को यहाँ से पानी जाएगा, याद कर लोगे, ठीक है, ये चीज थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। आप सबने लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो, ठीक है। अब तो छोटे छोटे क्वेश्चन है, बहुत बहुत ही छोटे क्वेश्चन है। एसडीजी इंडेक्स जो है, sustainable development Rajasthan index release किया गया 2.0, ठीक है। इसके कौन से डिस्ट्रिक्ट ने, राजस्थान के कौन से डिस्ट्रिक्ट ने इसके अंदर एसडीजी राजस्थान इंडेक्स 2.0 में टॉप किया है, कौन से जिले ने? कोटा, झुंझुनू, जयपुर और सीकर, किसने टॉप किया है बताओ? तो इसमें टॉप किया है कोटा ने, कोटा ने इसके अंदर टॉप किया है, ठीक है। जो टॉप फाइव जिले रहे हैं वो कौन कौन से हैं? देखो कोटा, चूरू, झुंझुनू, सीकर और गंगानगर। अब याद कैसे करोगे, ऐसा क्या कर लिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट, विकास हो रहा है यहाँ के बच्चों का खूब ज्यादा, ऐसा क्या कर दिया इन्होंने? तो बच्चे किससे खेलते हैं, झुंझुने से, ठीक है। तो झुंझुनू के बच्चों को, ठीक है, क्यों इतने फल फूल रहे हैं, चूरमा खा रहे हैं कूट कूट के भरा हुआ एकदम से, ठीक है। और बच्चों को सिक्के बहुत ज़्यादा मिल गए हैं गंगा मैया के अंदर डुबकी लगाते हुए। बस रैंडमली याद करो, आपको टॉप फाइव जिले याद रहेंगे, कोटा, चूरू, झुंझुनू, सीकर और गंगानगर, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अच्छा, इसमें जब ये पिछली बार इंडेक्स रिलीज हुआ था तब कौन था टॉप पे? तब झुंझुनू टॉप पे था, ठीक है। अब कौन आ गया? कोटा आ गया। झुंझुनू अभी तीसरे नंबर पे चला गया, ठीक है। जयपुर जो है वो दूसरे पे था, मेरे ख्याल नौवें पे पहुंच गया। हाँ, जयपुर पहले दूसरे रैंक पे था, कौन से पे पहुंच गया? नौवें पे पहुंच गया, टॉप फाइव में नहीं आया, ठीक है। तो ये आपको याद करना है, ठीक है, ये इसका डेटा है। अच्छा, इस इंडेक्स की चार ना कैटेगरीज होती हैं, अचीवर, ठीक है, अचीवर होती है एक कैटेगरी, एक होती है फ्रंट रनर, एक होती है परफॉर्मर और एक और होती है एस्पिरेंट। चार कैटेगरी होती हैं। तो जो पहली दो कैटेगरी है उसमें हमारा कोई जिला नहीं आया, अचीवर में और फ्रंट रनर में, ठीक है। पहली दो कैटेगरी में हम नहीं आए हैं। हमारा स्कोर कितना है, पचास परसेंट है, 50.63% नहीं सॉरी नंबर में है 50.63। अगर आपसे पूछे राजस्थान का एवरेज सतत विकास लक्ष्य वाला जो स्कोर है, मतलब जो आपके अंक हैं वो कितने हैं, 50.63 हमारे अंक हैं, याद कर लोगे 50.63, ठीक है। उसके बाद 50 से कम अंक वाले कौन सी कैटेगरी में आते हैं, एस्पायरेंट कैटेगरी में जाते हैं। अगर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट का देखें तो उसमें कौन कौन से हैं 50 से कम वाले डिस्ट्रिक्ट में। देखो जहां पे बाढ़ आई है बेचारा कैसे डेवलप होएगा, तो बाड़मेर हो गया। जो वीरान एरिया है वो कैसे डेवलप होएगा, तो बाढ़ से बाड़मेर बारह दिखा लो, तो ये बेचारे एस्पिरेंट में। एक एरिया जल रहा है बिल्कुल बुरे तरीके से, आग लग गई ऐसे लगा लो वहां पे, तो वो जालोर हो गया। जैसलमेर में हमारे वैसे ही टेम्परेचर इतना ज़्यादा, बारिश वैसे ही नहीं होती, वहाँ पे कैसे डेवलपमेंट होएगी, ठीक है। बाकी आपको दो तीन याद भी करने पड़ेंगे अब कुछ तो हमें, तो प्रतापगढ़, डूंगरपुर और धौलपुर, ठीक है, प्रतापगढ़, डूंगरपुर और धौलपुर, ठीक है। इन सब के जो स्कोर है 50 से कम है एस्पायरेंट कैटेगरी में, बाकी सारी एक ही कैटेगरी बची है जिनका स्कोर 50 से 65 के बीच में आया है और वो कैटेगरी है परफॉर्मर, तो हम परफॉर्मर कैटेगरी में आए हैं हमारे ज़्यादातर डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है। तो ये कितने डिस्ट्रिक्ट्स हो गए जो एस्पायरेंट कैटेगरी में, 1 2 3 4 5 6 7, 7 जिलों को छोड़ के 33 में से 7 माइनस कर दो 26, 26 जिले परफॉर्मर कैटेगरी में आए हैं, याद कर लोगे। 7 जिले किसमें गए हैं, उसमें एस्पायरेंट कैटेगरी में गए हैं, और टॉपर पे अचीवर और फ्रंट रनर में तो कोई भी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने पहले म्यूनिसिपैलिटीज बनाई थी, नगर पालिकाएं बनाई थी, जिनको बाद में हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया। अब उन्हीं नगर पालिकाओं को राजस्थान ने दोबारा बना दिया है। तो जो दोबारा बनाया गया है राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा, जो उन्होंने फिर से बनाई है, उनका नंबर पूछ रहे हैं। पहले जिनको कैंसिल कर दिया गया था, लेकिन अब जो है राजस्थान गवर्नमेंट ने उनका दोबारा से कंस्ट्रक्ट बनाया है, ठीक है। नगर पालिका इस्टेब्लिश किया है 13, 16, 15 या फिर 17। तो इसका आंसर है कितनी म्यूनिसिपैलिटी, शनि का नंबर याद कर लो 8 नंबर 17 आएगा। कितनी बनाई है, 17 बनाई है। देखते हैं कौन कौन सी बनी है। ये मैं पहले पुराने Current Affairs में याद करा चुकी हूँ कई दफा, और विद निमोनिक्स, विद निमोनिक करवाई थी। अप्रैल 2021 में नोटिफिकेशन रिलीज हुआ नो म्यूनिसिपैलिटीज के लिए, कितनी के लिए, नो के लिए हुआ, ठीक है। तो देखो जयपुर के लोग, मैंने वैसे कई बार याद करवा दिया, मैंने फिर निमोनिक बता देती हूँ। जयपुर के लोग जो है ना सेंटर हब है राजस्थान का, ठीक है। तो याद कर लो, बहुत ज़्यादा ही मतलब जो भी आता है ना उसकी जय जयकार करने लग जाते हैं यहाँ के लड़के, पट, लड़कियां पटाने में तेज हैं, ठीक है। नगर पालिका भी बनवा दी उन्होंने। तो जयपुर से कौन सी नई नगर पालिका बनी है? पावटा, पावटा याद कर लोगे, ठीक है। फिर अलवर आ जाए, अलवर आ जाए तो लवर्स हम याद करते हैं। अब लवर्स में ज़रूरी थोड़ी है बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का ही प्यार होगा, भाई बहन का भी प्यार हो सकता है। तो यहाँ पे जो नाम है, भाई का जब प्यार की उपाधि दी जाती है किसके देते हो? राम लक्ष्मण की। लक्ष्मण ने राजपाट छोड़ दिया था तो रामगढ़ लक्ष्मणगढ़। और जो राम और भगवान श्री राम और लक्ष्मण की इमेज देखते हो तो हमेशा बाणों के साथ देखते हो कि नहीं देखते हो? तो बाणसुर, अलवर की तीन म्यूनिसिपैलिटीज कौन कौन सी आएंगी? रामगढ़, बानसुर, लक्ष्मणगढ़। मुश्किल है कुछ याद करना। जयपुर में नगर बनाया, मैं नई म्यूनिसिपैलिटीज बनाई, किस लिए? लड़कियों को पटाने के लिए, याद करने के लिए बता रही हूँ, डिस्क्लेमर साथ में, ठीक है। सवाई माधोपुर के अंदर माधव है, भगवान श्री कृष्ण, याद कर लो उनके सबसे ज्यादा प्रिय कौन से हैं, ठीक है। ये बोलते हैं, ऐसा सुनने में आया ब्राह्मण सबसे प्रिय है। ब्राह्मण का मतलब यहाँ पे कास्ट मत लेना, ब्राह्मण मतलब जो कर्म से ब्राह्मण हो, तो वो ब्राह्मणवास याद कर लो। यहाँ पे सवाई माधोपुर में कौन सी नई म्यूनिसिपैलिटी बनी है? ब्राह्मणवास, ठीक है। जोधा भाई को भोपाली राग बहुत पसंद है, ठीक है। और जो जोधाबाई बनी थी ना एक्चुअल में, जोधा अकबर वाला सीरियल सबने देखा होगा, वो मध्य प्रदेश से ही और शायद भोपाल से ही है। तो जोधपुर के अंदर जो नई म्यूनिसिपैलिटी बनी उसका नाम है भोपालगढ़। उसका क्या नाम है? भोपालगढ़, ठीक है। भरतपुर के अंदर उज्जैन, ठीक है, एक उज्जैन एमपी में है लेकिन हमारे भरतपुर में भी एक उज्जैन है, याद कर लो। कोटा के अंदर सुल्तानपुर, कोटा तो हर चीज में ऐसे रहता है कि हमारे पास हर चीज का कोटा है, तो वो अपने आप को सुल्तान ही समझने लग गया कहीं का। तो कोटा के अंदर सुल्तानपुर नई म्यूनिसिपैलिटी बनी, याद कर लोगे। अब रह गया अपना गंगानगर, ठीक है। तो गंगानगर के पास ही हनुमानगढ़ है, हनुमानगढ़ जाते हो लाल रंग का सिंदूर से चढ़ाते हो, तो गंगानगर के अंदर आपको याद कर लो जो नई म्यूनिसिपैलिटी बनी है नगर पालिका, उसका नाम है लालगढ़ जाटा। क्या नाम है? लालगढ़ जाटा। ऐसे याद कर लोगे, भूलोगे तो नहीं, ठीक है। ये हो गई नौ। इनकी नोटिफिकेशन रिलीज हुई अप्रैल में, तो टोटल हमने कितनी की है? सत्रह। तो आठ म्यूनिसिपैलिटीज की जो नोटिफिकेशन आई थी ना वो मार्च में आई थी। कितनी आई थी? तेईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को, टोटल आठ। ये कौन कौन सी हैं देखो जरा, ये भी देखते हैं। जयपुर के अंदर बस्सी, पिछले वाली में जयपुर में पावटा थी और वो जब पटाते हैं तो लड़कियां वहीं पे आके बस जाती है, ऐसे याद कर लो, याद करने के लिए। तो जयपुर के अंदर बस्सी, ठीक है, तो दो तो जयपुर की हो गई, बस्सी और पावटा, ठीक है। भरतपुर में हमने क्या पढ़ा वहां पे बताओ मुझे? भरतपुर के अंदर उज्जैन पढ़ा, यहाँ पे भरतपुर में सिकरी। तो दो म्यूनिसिपैलिटीज बनी है कहाँ पे? भरतपुर में। कौन कौन सी बनी है भरतपुर के अंदर? उज्जैन और सीकरी, ठीक है, ये हो गया। कोट बारह के अंदर अटरू, बारह के अंदर अटरू, करौली के अंदर सापोट्रा, ठीक है, और दौसा के अंदर मंडावरी, सिरोही के अंदर जावल, ठीक है, सिरोही के अंदर जावल, धौलपुर के अंदर समुथरा और बासेड़ी। अभी मुझे इतने निमोनिक आ रहे हैं इनके, सरमुथरा और बासेड़ी, ठीक है, तो ये आप याद कर लो। करौली का भी कुछ था तो सापोट्रा मुझे रिकॉल नहीं हो रहा, निमोनिक मैंने किया तो था, इसका याद नहीं आ रहा मुझे, ठीक है, तो ये चीजें हो गई। अगला क्वेश्चन है, 24 अप्रैल 2021 को नेशनल पंचायती राज दिवस वाले दिन नरेंद्र मोदी जी ने बहुत सारे अवार्ड्स दिए। तो which of the following award is correctly match, कौन सा सही मैच है? नानाजी देशमुख नेशनल गौरव सभा अवार्ड दिया गया झुंझुनू की भोजसर ग्राम पंचायत को, ठीक है। फिर ग्राम पंचायत डेवलपमेंट अवार्ड जो है वो दिया गया नागौर की पंचायत समिति मुंडवा को, और ग्राम पंचायत का नाम है अरवर को, अरवर या अरवार, अरवर, ठीक है। ग्राम पंचायत विकास योजना पुरस्कार अरवर ग्राम पंचायत को, जो कि नागौर की ग्राम पंचायत मुंडवा में शामिल है, ठीक है। उसके बाद चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम पंचायत अवार्ड, बाल हितैषी ग्राम पंचायत अवार्ड दिया गया किसको? नवा की ग्राम पंचायत मिंडा को, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है? ऑल ऑफ द अबव. क्या आंसर आएगा इसका? ऑल ऑफ द अबव, सारे सही है, बिल्कुल एकदम परफेक्टली मैच है। याद कैसे करोगे? नाना के घर जाते हो, जाते हो, क्या मौज होती है आप लोगों की, क्या मौज होती है, खाने को मिलता है भरपूर, ऐसे लगता है कि भोज पकवान बन गए हैं, कहीं ना कहीं पूरा भोजन लगा हुआ है। तो नानाजी देशमुख अवार्ड किसको मिला है? ठीक है, कौन सी ग्राम पंचायत है? भोजसर, भोजन लगा हुआ है। जाते कौन है नाना के घर? बच्चे। बच्चों के लिए हमने कौन सा जिला एक पकड़ रखा है अपना? झुंझुनू। बच्चे झुंझुनू से खेल, झुंझुने से खेलते हैं, तो झुंझुनू की भोजसर ग्राम पंचायत को मिला। ऐसे याद कर लोगे, जरूरी नहीं है हर बार ऐसे दे, अलग से भी तो पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। फिर ग्राम पंचायत विकास अवार्ड जो है वो किसको मिला? तो याद कर लो, नाग देवता के आशीर्वाद से मुंडे जो हैं बहुत ज्यादा डेवलपमेंट करने वाले हैं, पंजाब में बोलते हैं तो हम यहाँ पे भी यूज करेंगे इसको। तो नागौर की मुंडवा पंचायत समिति की, ठीक है, अरवर ने जो है वो किया है। अब वो इतना ग्राम पंचायत का विकास क्यों कर रहे हैं मुंडे, इतना क्या खुश हो रहा है? लड़कों को खुशी किस चीज की होती है? शादी की, कि हम वर बनेंगे, दूल्हा बनेंगे शादी के अंदर। तो इसको ऐसे याद करना है, ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान अवार्ड, ठीक है, बहुत अच्छी उन्होंने विकास की प्लान योजना बनाई है, नाग देवता जी का आशीर्वाद लेके, याद कर लो, ठीक है। नागौर की मुंडवा पंचायत समिति और ग्राम पंचायत कौन सी है? अरवर, ठीक है, अरवर, वर है ना, उनको लग रहा है हमें वर बनने को मिलेगा, करो विकास जितना किया जाता है, सोच लो, ये मैं टिप्स एंड ट्रिक्स बता रही हूँ। बच्चों वाला जो है, तो बच्चों को किस चीज का शौक होता है? नई चीज का। नई का पर्यायवाची क्या होता है? नव। तो याद कर लो, नवा पंचायत समिति की मिंडा ग्राम पंचायत को, ठीक है, चाइल्ड फ्रेंडली बाल हितैषी पुरस्कार दिया गया। तो सारे के सारे बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्टली मैच्ड है, तो आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, क्लियर है सबको। और क्या क्या हुआ पंचायती राज दिवस वाले दिन? स्वामित्व योजना के तहत हमारे प्रधानमंत्री जी ने जैसलमेर की फतेहगढ़ तहसील के अंदर, इक्यावन रेवेन्यू विलेजेस के अंदर, इक्यावन राजस्व गांव के अंदर 616 लोगों को उनकी भूमि की जमीन की मालिकाना हक दिया। उसके लिए क्या दिए उन्होंने, क्या डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, पट्टा डिस्ट्रीब्यूट किए हैं उनको। 616 लोगों को इक्यावन गांव के, कहाँ पे, जैसलमेर के फतेहगढ़ तहसील के लोगों को। कौन सी योजना के तहत, स्वामित्व योजना के तहत, याद कर लोगे, ठीक है। अच्छा, इसमें कुछ और अवार्ड्स भी दिए हैं, वो भी देख लेते हैं। अभी तो हमने तीन याद किए, नाना जी, ग्राम विकास वाला, डेवलपमेंट वाला और बाल हितैषी यानी कि चाइल्ड फ्रेंडली वाला, ठीक है। वो तीनों तो मेरे ख्याल से याद हो ही गए होंगे, ठीक है। अच्छा, इसमें और जो है जिन पंचायत समिति ने, जिला परिषद ने, ग्राम पंचायत ने अच्छा काम दिया ना, उनको एप्रिसिएशन के रूप में पैसे वैसे भी मिले हैं। तो कोटा जिला परिषद को पचास लाख रुपए मिले, ठीक है, जिसका कोटा नाम में ही कोटा आ गया तो याद कर लो सबसे ज्यादा पैसे मिले। उसके बाद उदयपुर की ग्राम पंचायत समिति कोटड़ा, ठीक है, उदयपुर की पंचायत समिति कोटड़ा और झुंझुनू की, झुंझुनू बच्चे आ गए, बच्चे क्या खेलते हैं, चिड़िया उड़, तोता उड़, मैना उड़, है ना। तो झुंझुनू की चिड़ावा, चिड़िया से याद करो, चिड़ावा पंचायत समिति को और उदयपुर की कोटड़ा पंचायत समिति को, ठीक है। और ये चिड़िया उड़ कहाँ खेल रहा है बच्चे, चिड़िया उड़, उड़ से याद कर लो उदय, उदय होगा, ठीक है, एक कोठड़ी के अंदर बैठ के खेल रहे हैं। तो कोटड़ा तहसील उदयपुर की, सॉरी तहसील नहीं पंचायत समिति, कितने रुपए मिले इनको, पच्चीस पच्चीस लाख रुपए दिए गए हैं। आज तो खूब पका रही हूँ ना मैं आप लोगों को, टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, पर क्या करूँ मैं, आई नहीं थी दो दिन वीडियो, तो आज करने ही पड़ेंगे हमें, ठीक है। उसके अलावा दस दस लाख रुपए का सम्मान किसको मिला है, झुंझुनू की ग्राम पंचायत त्योंधिया, त्योंधिया याद कर लो, बच्चे तोतला बोलते हैं, ठीक है, तुन्ना तुन्ना करते रहते हैं, ऐसे याद कर लो, याद हो जाएगा। झुंझुनू की त्योंदिया ग्राम पंचायत को, ठीक है। गंगानगर की गंगा मैया में डुबकी लगाते हैं बच्चे, सोच रहे हैं हमें कॉइन्स मिलेंगे, कॉइन डाइवर बन रहे हैं वो, पता है हम भी सिक्के निकाल लेंगे चार चार आने के। तो फोर एन एन चानना, चार आने गंगानगर की, उसको दस लाख रुपए मिले। उदयपुर के अंदर थूर हुंडेर एक मिनरल साइट है जहाँ पे हमें आयरन मिलता है, तो हमारे थंडरबोल्ट की तरह मैंने किसको याद कराया था, महाराणा उदय सिंह को। तो उदयपुर के अंदर ग्राम पंचायत का नाम है थूर, इसको दस लाख रुपए मिले, ठीक है। धौलपुर की निढारियां कला, अब कुछ वैसे भी याद कर लो, ढोल बजाते हुए अलग ही कला कलाएं दिखा के लोग डांस कर रहे हैं, ये ऐसे याद हो जाएगा। और पाली जो है, पाली की कौन सी ग्राम पंचायत को, वर को, तो याद कर लो पालकी में जाके वर जो है उसको दुल्हन को लेके आएगा, तो बर ग्राम पंचायत को दस दस लाख रुपए मिले, ठीक है। तो दस दस लाख रुपए मिले ग्राम पंचायत को, पच्चीस पच्चीस लाख मिले पंचायत समिति को, पचास लाख रुपए मिले जिला परिषद को, याद कर लोगे, ठीक है। तो एक ही जिला परिषद को पचास लाख रुपए मिले, पच्चीस पच्चीस लाख दो पंचायत समिति को, उदयपुर की कोटड़ा और चिड़ावा झुंझुनू की, और बाकी सारे ये जो है एक दो तीन चार पाँच, पांच ग्राम पंचायत को दस दस लाख रुपए मिले हैं। झुंझुनू की त्योंदिया आएगी, गंगानगर की चानना और उदयपुर की थूर, और ये अपने निढारिया कला कहाँ की है, निढारिया कला धौलपुर की, और पाली की बर। याद कर लोगे, भूलोगे तो नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आज तो बस थोड़े से क्वेश्चन हो रहेंगे। देखो, स्टेट कैबिनेट ने अप्रूव किया है Rajasthan tourism business facilitation and regulation amendment rules 2021 के, कब? 31 मार्च 2021 को राजस्थान टूरिज्म में जो अमेंडमेंट रूल्स जो हैं उसको अप्रूवल दे दिया, जो बदलाव संशोधन हमें करने थे वो कर दिए। दूसरा जो है स्टेट कैबिनेट ने इसमें 31 मार्च 2021 को ही राजस्थान टूरिज्म पॉलिसी के अंदर गेस्ट हाउस स्कीम को भी अप्रूवल दे दिया कि गेस्ट हाउस कैसे बनाएगा, कौन बनाएगा, ओनर को साथ रहना होगा, एक गेस्ट हाउस में मैक्सिमम कितने कमरे होंगे, ठीक है, उसके अंदर उसको अप्रूवल दे दिया है। तो ऑप्शन पूछ रहा है आपसे कौन सा स्टेटमेंट सही है, पहला, दूसरा, दोनों या फिर कोई भी सही नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा अपना, देखें दोनों सही हैं, दोनों के दोनों सही हैं। और गेस्ट हाउस स्कीम बहुत डिटेल में Current Affairs में करा चुके हो, अभी हम दोबारा इसमें नहीं जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है नेचुरोपैथी और योग मेडिसिन के अंदर, ठीक है, किसकी चेयरमैनशिप में Rajasthan state naturopathy development board बनाया गया, किस लिए? ताकि नेचुरोपैथी और योगा का बहुत अच्छा डिसेमिनेशन और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क तैयार हो सके, मतलब इसका ढांचा तैयार हो सके और अच्छे से प्रसार हो सके। चीफ मिनिस्टर को चेयरमैन बनाया गया है, वो जो हमारे मुख्यमंत्री हैं। सेक्रेटरी को बनाया गया है हेल्थ डिपार्टमेंट के, यानी कि स्वास्थ्य विभाग के सचिव को, हेल्थ मिनिस्टर स्वास्थ्य मंत्री को, या फिर राजस्थान सरकार के चीफ सेक्रेटरी को बनाया गया है। तो किसको बनाया गया ये पूछ रहे हैं। तो Rajasthan state naturopathy development board का अध्यक्ष बनाया गया है हेल्थ मिनिस्टर को। कौन है हमारे health minister? Doctor Raghu Sharma, है ना। तो ये आप एक बार क्रॉस चेक भी कर लेना, ठीक है। तो अध्यक्ष बनाया गया है हेल्थ मिनिस्टर को, उपाध्यक्ष यानी कि वाइस चेयरमैन किसको बनाया गया है? वाइस चेयरमैन बनाया गया है आयुर्वेद डिपार्टमेंट में जो सेक्रेटरी होंगे, सचिव के पद पर नियुक्त होंगे उनको। एक्स ऑफिशियो मेंबर, पदेन सदस्य किसको बनाया गया है? डायरेक्टर ऑफ आयुर्वेद, होम्योपैथी और यूनानी डिपार्टमेंट को बनाया गया है, वो इसके एक्स ऑफिशियो मेंबर रहेंगे। क्लियर है? ज्यादा परेशान नहीं हो, लास्ट ही क्वेश्चन था बस आज का, ये हो गए, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा, क्या करोगे, बताओगे मुझे या नहीं बताओगे? तो वीडियो कैसा लगा ये बताना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, अपने कमेंट्स भी लिखने हैं। अगले वीडियो में मिलती हूँ बहुत जल्दी आप लोगों के साथ, ठीक है। और एक्सट्रीमली सॉरी लेट होने के लिए, वीडियो ऐसे ही उल्टे पुल्टे टाइम पे आने के लिए। आई होप आप लोग माइंड नहीं करोगे, पढ़ लोगे आराम से, ठीक है। मैं मिलती रहूँगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम, ठीक है।